आज का जो टॉपिक है वो यह है कि अब तक हमने बिजनस क्यों करना चाहिए वो जान लिया था बिजनस के एथिक्स क्या है बिजनस मेंस के एथिक्स क्या है उनके करेक्टर्स क्या है उन पे हम बात कर चुके हैं उसके अलावा हम बात कर चुके हैं बेसिक्स पे ट्रेनिंग पे कल हम बात कर चुके हैं basics of network marketing पे कि हम लोगों को basics of training basics of network marketing क्या होता है आज जो चीज है अंजनी दिवारी जी कहरें that's called discipline yes sir we are really disciplined हम starting में अगर इतने numbers set करते हैं तो it's great thing मतलब जो लोग बोलते हैं कि Indians are not particular to time तो उन लोगों को यह देखना चाहिए sharp timings पर हम करते हैं और sharp timings पर हम सभी लोग available हो जाते हैं so that's a great great thing आज जो मेरा topic है वो एक तरीके से यह है कि before becoming silver or before becoming gold क्योंकि हम silver meet करेंगे gold meet करेंगे diamond meets करेंगे तो हम उनमें अलग-अलग मुद्दे address करेंगे silver के gold के diamond के लेकिन उन से पहले उनकी planning से पहले उनके चीजों से पहले जो मुद्दा हम लोगों को यहां पर address करना था वो यह था कि in trainings के थुरू कैसे एक आदमी का जो silver rank तक जाने का रास्ता है वो आसान हो जाए क्या चीजे हैं जो उसको वहां तक परेशान करती है क्या चीजे हैं जिसका उनमें साथ चाहिए होता है तो उन सब चीजों के उपर हम लोग जो थे वो centralized थे कल से हम अपना product training start करेंगे हमारे पास क्या products हैं किस mindset के तहत वो product बनाए गए हैं क्या उनसे हम results ले सकते हैं क्या expectation रगनी चाहिए क्या बोलके किस तरीके से वो product promote होना चाहिए उन सब पर बात करेंगे लेगिन उससे पहले आज हम final closer session देंगे towards business education जितना business education एक basics काम के लिए हमें चाहिए होता है उतना हम अभी तक कर चुके हैं आज closer section रहेगा जिसमें हम कुछ चीजों की बात करेंगे जो important है कुछ ऐसे गलतियों की बात है कि जो इतना कुछ सीखने के बाद हम ना करें कुछ ऐसे सुधार हैं जो भी यहां से आगे के लिए चाहिए होगे जिनको maintain करना होगा उस सुधार में जो सबसे पहली चीज की मैं बात करूँगा वो बात ये करूँगा कि expectation setting of a training क्या होता है जब हम लोग लगातार सुन रहे हैं डेली हम लाइव आ रहे हैं डेली किसी training को सुन रहे हैं या अगर हम लाइव नहीं भी होंगे जो लोग recorded sessions सुन रहे हैं जो आगे चलके recorded sessions को सुनेंगे उन लोगों के लिए एक बड़ी काम की बात है जो जानना जरूरी है कि training का expectation setting क्या है जब हम चीजों को सुनते हैं जब हम philosophies को जानते हैं जब हम विचारों को सुनने के बाद जब हम उनसे पहली बार connect होते हैं जब हम सत्य को जान लेते हैं और सच को जानते हैं और हम मानते इनी शब्दों को इनी बातों को दोरा हूंगा तो सामने वाली पब्लिक जैसे आज मेरे दिल प्यां के बाद सीधी लग रही है मैं दिल से कनेक्ट कर पा रहा हूं या मैं चीज को रिलाइस कर पा रहा हूं तो एक्सपेक्टेशन ऐसी हो जाती कि 100% हिंदुस्तान या यह दो गया हूं यही एक्सपेक्टेशन जो होती है यह आगे के बिजनस का सत्यानाश कर देती है क्योंकि एक्सपेक्टेशन हम इतना बड़ा बना लेते हैं इतना बड़ा बना लेते हैं जब उसके अनुरूप रिजल्ट नहीं आएगा जब उसके हिसाब से रिजल्ट नहीं आएंगे तो हम लोगों की motivation, demotivation में बदलते हुए कुछ समय नहीं लगाएगी, जितना charge up हुएं, जितना कुछ सीखा है ये minutes के अंदर खतम हो जाएगा, ये seconds के अंदर उड़ जाएगा उसके बाद आके हम दोबारा भी ये वीडियो सुनेंगे तो हम motivate होने वाले नहीं है, क्योंकि एक शब्द, एक बार जीवन को बदल सकते हैं वो बार-बार जीवन बदलने लाएक शब्द नहीं होते हैं इसके लिए हमारे को यहाँ पर दो-तीन चीज समझनी बड़ी ज़रूरी है पहली बात तो यह है कि यह training या कोई भी training expectations किसी बाहर वाले से नहीं करनी होती है जब भी हमें expectations रखने हैं, training के expectations करने हैं तो हम किसी दूसरे से उम्मीद करें कि अब भी हमारा उम्मीद क्या लग रहा मोटा मोटा कि जिदेंदर जी आए उन्होंने कुछ बोला डागर साब ने कुछ आकर बोल दिया, वो मेरे शब्द जो थे, वाक्य जो थे, विचार जो थे, वो आकर दिल पे लगे मेरे को realize हुआ तो मैंने चीजों में सुधार करना चालू किया और मैं अंदर से faith जादा हुआ मेरे को, मेरे को विश्वास जादा पैदा हो गया platform के लिए, team के लिए, mentor के लिए और जैसे मेरे अंदर faith develop होके, अब मैंने ये decision ले लिया है कि मैं यही करूँगा, लंबे time तक करूँगा, सही तरीके से करूँगा जब मैं ये शब्द जाके दूसरों के सामने दोराओंगा, या ये training उनको सुनवा दूँगा तो वो वेक्ती भी same तरीके से react करेंगे तरीके reasons क्या है, ये 90% गड़बडी के, कारण क्या है, कारण है हम लोगों का expectation setting हो जाना expectation setting जो हमने बड़े गलत तरीके से कर लिया है इस expectation setting के तरीके में, क्योंकि डिसकनेक्ट हो गया था मैं दोबारा बोल देता हूँ expectation setting गलत तरीके से हो जाने का क्या मतलब रहता है हम लोगों के साथ 20-30% लोगों को हम कुछ भी समझा ले, उनकी समझ कुछ नहीं आना है 20-30% people are not meant to understand any bloody damn thing उनके दिमाग जो बन चुके हैं, जो उनके दिमाग में कुड़ा आ चुका है, उस चीज़ का कोई लाज नहीं हो सकता वो close minded लोग हैं, तो वो close minded लोग हैं दूसरी हमें expectation दूसरों से गलत है, सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमने सुनके training से खुद में क्या बदलाव किया है, अगर हमें अपने अंदर कोई change महसूस हो रहा है जो चीज़े training में मैंने सीखिए, अगर मैंने उनको अपनी personality में implement किया अपनी life में implement किया, अगर उससे मुझे कुछ बदला महसूस हो रहा है या मैं अपने आपको change कर पा रहा हूँ, तो कोई उम्मीद है कि उस change को देखके further लोग जो होंगे, वो motivate होंगे, वो किसी के दोराए हुए शब्दों से नहीं बनने वाला आप किसी की copy कर दे जाके mimicry कर दे, आप अमिता बच्चन का mimicry करके public को सुना दे उससे आप अमिता बच्चन नहीं बनने आले हैं, अगर आप सचिन दंदुलेकर को mimic कर दे तो उससे कोई सचिन दंदुलेकर नहीं बन सकता है इसी तरीके से कोई सलमान खान को मिमिक करके सलमान खान नहीं बन पाया तो हम किसी को मिमिक करने की बजाए अगर खुद को आगे लेके जाने की कोशिश करें तो ज्यादा अच्छा रहता है प्रिंसिपल आप मेरे से सीख सकते हैं बुक से सीख सकते हैं, बहुत सारे मेंटोर ओर हैं, यूटूब पे वीडियोज हैं, रोबिन शर्मा जी हैं, जे शेटी हैं, बहुत सारे ओर लोग हैं, जो प्रियास रत हैं, कि एक व्यक्ति को कैसे ट्रांस्फोर्म किया जाए, जिन व्यक्तियों ने आपको सक्सेस देना, इन व्यक्तियों ने आपको लेके आगे बढ़ना हैं, उन्हें मेरे शब्दों के माय अजाल से कोई मतलब नहीं है, वो इनी सेम शब्दों पे सेम फ्रिक्वेंसी के साथ रियक्ट नहीं करेंगे, उन्हें अगर जुरुत पड़ेगी, तो आपकी सच्चाईगी जुरुत अगर आप अपने आप में चेंज लाते हैं, अपनी परसनलिटी में वो चेंजिस लेके आते हैं, जिनकी बात हम पिछले पांट-साथ दिनों से कर रहे हैं, तो उन्हीं चेंजिस को लेकर उन्हीं चेंजिस को आपकी परसनलिटी में देखके, आपका तड़का लगना वही चना है वही राजमा है अगर एक ही खेत का चना भी अगर हम 500 इंसानों में बाट दें तो हर वेक्ति के अंदर अपनी एक खुबी है कि उस वेक्ति के हाथ का टेस्ट अलग होगा उसके नमक मिर्च जीरा अलग होगा और कोई वेक्ति ये नहीं बोल सकता कि कि किस एक की ड टेस्टी थी एक्चुली हर डिश का अपना टेस्ट है हर डिश की अपनी बहतरी है और जितनी डिफरेंट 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 डिश हम ट्राइ करेंगे जितने अलग-अलग हाथों से ट्राइ करेंगे उतना ही बहतर है और इस संसार में वही जरूरत है इस संसार को जि आप तक इसलिए पोच पाई क्योंकि वो मैंने रटे नहीं थे यो मैं किसी बुक से पढ़के मगब करके आपसे बात नहीं कर रहा हूं उन प्रिंसिपल्स को मैंने कभी कहीं पढ़ा कभी किसी से सुना कभी कहीं पर देखा सीखा उसके बाद मैंने अपनी जिंदगी में उन का हाथ थामा उनको होल्ड किया और उनके रेजल्ट निकाले जब रेजल्ट निकाले तो आज मुझे उन प्रिंसिपल्स पर बात करने के लिए कोई फर्रा नहीं देखना पड़ता कोई बुक नहीं पढ़नी पड़ती किसी वीडियो को रटने की जूरत नहीं किसी के को में बैठा हूं और अपने आप से बात करके सेल्ट टोक में बात करके भी लगाता रहे एक गंटा दो गंटा चार गंटा च्छे गंटा बात कर सकता हूं अगर मैं ये टाइम इस तरीके से खो दूंगी यार उस टेन उसने क्या कहा था रोबिन शर्मा जी ने इसके आगे क् कहते हैं या सद्गुरु जी क्या बोलते हैं ऐसी अगर हजारों चीज़े एक साथ मेरे दिमाग में आने लग जाएंगी तो यकीन मानिये कोई भी वेक्ति बिना फर्रे किया उनके बात नहीं कर पाएगा और यही परसनेलिटीज अगर हमारे को इंस्पारिंग लगती है औ आपके माध्यम से यह है कि कुछ लोगों तक और भी पहुच जाए लेकिन यह दुनिया तब बहतर होगी यह बिजनस सबसे बड़ा तब होगा जादा से जादा बड़ा तब होगा जब यही मेरे वाली ट्रेनिंग आपका दिल और दिमाग आपके से योग बनाएं और आप किसी को बिना फर्रे के बिना याद करेगी मैंने क्या सुना था क्या बोला था बिना शब्दो को दोहराए बिना शब्दो के रिपेटिशन किये अगर आप लोग इनी ट्रेनिंग्स को आगे बता पाने में कामियाब हो जाते हैं वो दिन है जब मैं यह मानता हूं कि इन ट् सेशन था जिसमें मैंने बोला था कि आपकी लाइव में अगर कोई भी व्यक्ति आपके लिए कुछ भी करता है थोड़ा भी करता है उस व्यक्ति के प्रति एहसान मंद होना चाहिए ग्रैटिटूड़ंग रखना चाहिए ग्रता का भाव होना चाहिए हमें घैंक्ष बोलना चाहिए जब याद आज जाए जहां याद आ ќए अगर आज तक घैंक्ष नहीं बोला है तो सामने से जाईए और उन लोगों इन happy並 करना मद से बात हुई तो उन लोगों ने असलियत में प्रिंसिप पल्स को आज मा के देखा। आमान से जब मेरी बात हुई थी तो आमान ने कहा कि जब मैंने पहली बार कई दोस्त छोड़ दिये थे और मैं ने उनको फोन किया क्योंकि मैं जानता था कि उन सब जब ने मेरी लाइव में कॉन्ट्रियूट किया है, तो अमान ने सबसे बड़ी बात क्या बोली कि तो आपने पूला कि यह मुझे वह वाक्ता बनाट नहीं था, कि ये मुश्किल काम है मुझे लगा था है ये तो आसान काम में फ़ोन उठाना है दोस्तों को Thank You ले न बोल दूँगा लेकिन अमान ने कहा कि जब मैंने Thank You बोलने के लिए फ़ोन उठाए और दोस्तों के चेहरे दिमाग में आए और उनकी बाते याद आई और पिछला टाइम याद आया जिसमें हम connected नहीं रहे तो ये दिल बड़ी स्पीड से धड़कना चालू होगा और एक बार हिम्मत नहीं पड़ी कि मैं फोन करके उन लोगों को thank you बोलू लेकिन जितने लोगों ने भी ये करा उन्होंने ड्रामेटिकली एक बात मुझसे लगाता शेयर करी कि हम इस काम को करने के बाद बड़ा हलका महसूस कर रहे हैं बड़ा बहुत सा उतर गया ऐसा महसूस कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी और बाकी लोगों के लिए भी मेसेज है जिन से मेरी टेलीफोनिकली बात नहीं हो पाई लेकिन जिन्होंने ट्रेनिंग्स में एक चीज करके देखिए अब कईयों ने और भी चीज़े ट्राइ किया है मुकेश बोला था किसी चीज़ का 80% रिजल्ट आ वह आया हुए एक चीज करके देखेंगे एक एक चीज को परसनलिटी में लेके आएंगे असर करेंगे और ये चीज़ें सिर्फ Net-talking में करने के लिए नहीं है यह घरों में भी है इसी नोटेस में आने के लिए सब कुछ करता है अगर आप उनकी अच्छाहियों को नोटेस करके एक्स्प्रेस करेंगे कि मैंने आपकी अच्छाहि Harator की है तो व्यक्ति Ama कोशिश करता है कि मैं हर बार यह इकपीं कर Joyce तो चार अच्छाईया और ऐसी रिपीट करूं कि जिसके बाद मेरे को बार-बार लोग नोटेस करें। जादा तर हम लोग क्या करते हैं किसी की बुराई नोटेस करके कमेंट करते हैं। तो व्यक्ति जादा बुरा करने की कोशिश करता है कि वो नोटेस में आ सके। इसी तरीके से एकर हम अच्छाईयों को नोटेस करने लगें किसी व्यक्ति की तो व्यक्ति बार-बार कोशिश करेगा कि वो व्यक्ति जो है वो अच्छाईया पहला सके, अच्छाईया कर सकें। तो किसी की भी अच्छाई को note करके express करने से आपका सबसे बड़ा फायदा यह होता है, कि आप समाज में चाहे अंचाहें, बहुत सारी अच्छाईय आप रिंग करना चालू कर देते हैं, बहुत सारे इंसानों को आप अपने appreciation से या अपनी noticing से, अपने observation से, उनके अंदर अच्छाईय पैदा करके, उनके अच्छाईयों को मजबूत करने का कारिये कर सकते हैं, हम rarest किसी और को contribute कर सकते हैं, लेकिन उस contribution में इस भाविक contribution है, कि हम उन लोगों के लिए ये काम कर सकते हैं, तो जो ट्रेनिंग्स हैं, ये ट्रेनिंग्स अपने अंदर जानी जरूरी है, पहले हमारी personality में gratitude आना जरूरी है, पहले हमारे अंदर नेकदिली का जनम लेना जरूरी है, पहले हमारे अंदर इमानदारी का जनम लेना जरूरी है पहले हमारे अंदर महबत होनी चाहिए पहले हमारे अंदर जुनून होना चाहिए राधर तेन इन बातों से इंप्रेस करके हम किसी और वेक्टी के अंदर सचाई नेक दिली, मानदारी, प्यार, जुनून, काइननेस, बिजनसनेस, केरेक्टर, ये सब चीजे पैदा करे, उसकी बजाए, सबसे पहले मैं अपनी गिरेबान में, अपने सेल्टॉक में ये देखना है, कि क्या मैं इन परसनेलिटीज को इंकलकेट करने के लिए, काम कर हूँ, या नहीं कर रहा हूँ, या मैं सरफ ट्रेनिंग के प्रभाव में हूँ, प्रभाव में आने की जुरूत नहीं होती है, भगती बिजनस में किसी को कुछ नहीं देती है, अगर आप कल से मेरी बगती स्टार्ट करें, अधारी जुना इनकी बगती स्टार्ट करें, त किसी की बातों के भगत हो जाने से, किसी ट्रेनिंग के भगत हो जाने से, कभी भी अपने निजी जीवन में कोई सुधार नहीं आता है, अपने निजी जीवन में सुधार केवल तब आएगा, कि जो principles बताए गए हैं, जो fundamentals बताए जाते हैं, जिन formulas को discuss किया जाता है, जिन characteristics को, character को discuss किया जाता है, जिन methodology को हम यहाँ पर आके share करते हैं, हम उनको try करें, उनको implement करें, उनके results हम बने, उनका result किसी दूसरे पर direct नहीं निकलेगा, पहले हम उन सब चीजों से अपने आपको change करेंगे, और मेरी changed चीजों से सामने change आएगा, then only you will be able to get successful, अगर training सुनने से successful हो सकते ना, तो मेरा ये video और ये सारे videos पूरे हिंदुस्तान में बाठ दीजिए, लेकिन ये 100% लोग कभी भी successful होने वाले नहीं हैं, the only reason behind that is, the only logic behind that is, these people won't be product of the product, ये क्या करेंगे, ये कोशिश करेंगे कि मैं अपने अंदर कुछ ना लाओ, इस training को सुनके मैं अपने अंदर बदलाओ ना करूँ, मैं खुद तो बदलाओ से बचूँ, लेकिन मैं दुनिया को ये समझा पाऊँ, कि परिवर्तन ही संसार का नियम है, चेंज बहुत जरूरी है भाई, और तु ये training सुन, और इसके बाद समझ कि आदमी क्या बोलाओ, तेरे को कितनी जरूरत है, उस आदमी को आपने ये समझाया, ये message पोचाया, ये video forward किया, ये communication किया, ये audio forward किया, कि आप जो है, खुद समझ जाईए, चेंज कितना महतोपून है, और वो आदमी जब आपके अंदर आकर जाकेगा, और देखेगा, यहां कोई change नहीं हुआ, तो वो एक चीज समझ जाएगा, कि change महतोपून भी हो, तो या तो ये बेवकुफ आदमी है, जिसमें change नहीं आया, वो आपको नकार देगा, तो आपके साथ business नहीं करेगा, या वो वैक्ति कहेगा, कि ये change मेरे लिए भी important नहीं होगा, क्योंकि इस आदमी ने भी, ये change नहीं किया, जिसकी बात हुई थी, यानि ये बात है सुनने को अच्छी है, फिल्मी अच्छी है, लेकिन ये practically rigid deliver नहीं करते हैं, तो इसलिए पहली बात ये है, कि जो आपका अपना expectation है, वो expectation आपको ये रखने की बिल्कुल ज़रूत नहीं है, कि इन सब बातों से समाज में क्रांती आने वाली है, अगर कहीं क्रांती आप ला सकते हैं, आप जिम्मेदार हैं, तो खुद में क्रांती लेकर आ सकते हैं, आप self revolution कर सकते हैं, आप self talk करिये, analyze करिये self को, और self को revolutionize कर दीजे, अगर किनी बातों से, किसी principle से ये self revolutionize हो जाता है और ये दबा हुआ, छुपा हुआ, डरा हुआ personality अगर ये बाहर निकालके confident हो जाता है इसकी बातों में सच्चाई आ जाती है इसका objection handling better हो जाता है ये ज़्यादा करमट हो जाता है, ये ज़्यादा महंती हो जाता है ये ही इनसान है जो आपकी जिन्दगी के अंदर वो बदलाव लाएगा जिस बदलाव के लिए आप fight कर रहे हैं तो training का expectation सिरफ अगर 100% आप कहीं लगा सकते हैं तो खुद पे लगा सकते हैं और बाहर लगा सकते हैं तो 10-20% लगा सकते हैं लेकिन अगर आप खुद training से खुद के अंदर वो सब बदलाव लाकर और फिर सोचे कि मैं कितना change ला सकता हूँ तो then that change could be around 80-90% among the society क्योंकि आपका business आप से चलता है आपकी ID आप से चलती है आप पैसा अपनी मेहनच से कमाते हैं आप पैसा अपनी knowledge, अपनी personality, अपनी चीजों से कमाते हैं आप मेरे से विचार उधार ले सकते हैं खुद को बदलने के लिए लेकिन आप मेरा परचार परकासार करके संसार को फेला भी देंगे तो खुद को बदल पाने में शायद कामियाब ना हो कुछ percentage हो भी जाएं लेकिन एक चीज जो guaranteed है कि जिससे आपका फायदा होने वाला है वो चीज है कि आप खुद में वो बदल आप लेके आएं कि rather than you want कि people shall listen to Jidinder Dagar It's much better you shall listen to me and you shall be next Jidinder Dagar you shall be next Jignesh Bhatt, you shall be next Abhishek Raya Kavar you shall be next Sanjee Uda, you shall be next Anurag Gira you shall be next Samarika Singh, you shall be next Madhu Begail, you shall be next Rizwan Ali why it's there कि Jidinder Dagar को सारी दुनिया सुने इस शक्स को क्यों ना सुने जिसको भी वही सेम गिफ्ट मिला है उतना ही बहतर गिफ्ट मिला आप अपने आपको बनाईए विचार ही तो हैं अगर आप किसी के प्रती परभावित भी हैं तो उस वैक्ति के पास भी तो उन्हीं विचारों को खंगालने की शक्ती है ताकत है वो वैक्ति भी तो उन्हीं चीज़ों को आतम मंतन करता है करता है किस के तुरू है self talk के through self talk आप भी कर सकते हैं हम भी कर सकते हैं नए विचार सुनने हैं सुन लिये विचार इखटे करने दे कर लिये सोचने की दिशा चाहिए थे ले ली इसके बाद तो अपनी मेहनत है अपनी self talk है अपना self realization है उसके बाद अपना improvisation है और जब आपका improvisation ये दुनिया देखती योर है, people love to be your भक्त, कि भाया ठीक है मुझे ये personality बहुत अच्छी लगी तो आप वो personality बनिया आप अपने आपको groom up करिए सहारा मेरा लीजिए, बैसा की मुझे बनाईए बैसा की मेरे विचारों को बना सकते हैं बैसा की उन principles को बना सकते हैं, जो मैंने भी life से सीखे हैं, दूसरों से सीखे हैं आजमाए हैं, इन विचारों की बैसाकी पे जिसका निर्मान होना है जिस Olympic की race में दोड़ना वो शक्स आपको बनना है, otherwise ये motivation जो वीडियो से आ रही है या जो conversation से discussion से आ रही है, ये बहुत थोड़ा समय last करेगी, जैसे नहाते हुए साबून की खुश्बू last करती है न, कि नहाए नहा कि बातरूम से बाहर निकले, बातरूम में आपको ऐसा लग रहा था, सब महग गया है सब तरफ खुश्बू ही खुश्बू है लेकिन जैसे ही आप बातरूम से बाहर निकलते हैं, आप देखते हैं कि मेरे सब उनकी खुश्बू उड़ चुकी है, से हम इस तरीके से motivation उड़ जाए करती है motivations long lasting नहीं होते हैं, लेकिन principles long lasting होते हैं और उन principles का अगर आप पर result आ जाए आपकी personality की outcome आ जाए, तो उस जिंदगी भर के लिए है, वो प्रियंत, जीवन प्रियंत है, वो लंबे समय के लिए है और वही एक मतर चीज है जो हमारे को आगे इस journey में मदद करने वाली है, तो जो इस training में 7-8 दिन में, 6 दिन में सीखा है, जो समझ आ रहा है, उसको संकुचर मत रखिए, उसको शब्द मत बना लीजेगा, उससे भक्ती मत कर लीजेगा, उन शब्दों का दोहराव करने की कोशिश मत करिएगा, किसी चीज को रटने की कोशिश मत करिएगा, इन चीजों से logic निकालिएगा, तर्क निकालिएगा principles, कुछ है जो आपको निकाल लेओंगे, कुछ principles हैं जो मैंने direct leisten share किए हैं, इन principles को पकड़िएगा, rather than शब्दो को पकड़ने के, rather than personality को पकड़ने के, जो चीज पकड़ने की है, वो पकड़ने का है तर्क वो चीज पकड़ने के उसूल, वो चीज पकड़ने के हैं, principles. शब्दों को छोड़ दीजए, वेक्ती को छोड़ दीजए, लेकिन तर्कों को पकड़िये, principles को पकड़िये, और उनको पकड़ के उनको अपना बना लीजे, जैसे वो थे किसी और के, बताई किसी और के हुए थे मैंने अपने बना ली तो आज मुझे मदद कर पाने हैं, कल इनी को आप अपना बना लीजिए, ये आपकी मदद कर पाएंगे, इन शब्दों के इन प्रिंसिपल्स की वफादारी ना बड़ी अजीब सी है, जिसका खाते हैं उ खुद के लिए लाइक माइंड़ आदमी हैं, इन्ही विचारों पर थोड़ा सा इन विचारों को समय दीजिए, थोड़ा सा इन विचारों को आप अपनी ब्रेन की एनरजी दीजिए, अपना थोड़ा सा समय दीजिए, रिसोर्सिद दीजिए, ये विचार वफादारी बंदे हुए तरक है, इसलिए कभी भी आपको दगाबाजी नहीं देंगे, दोकेबाजी नहीं करेंगे, शब्द आपको दोका दे जाएंगे, जब आपको जुरुत होगी, तो शब्द आपका साथ छोड़ जाएंगे, जब आपको जुरुत होगी, तो एक इनसान की जिसके प्रतिया भक्ती दिखा रहा है वो सब जगे मौजूद नहीं होगा लेकिन एक बार ये principles हमारी life में आगए एक बार ये तर्क हमारी जिंदगी में उतर गए तो हम इनको हर जगे हर समय हर किसी के सामने लेकर घूमेंगे और जब ये हर जगे हर समय हर किसी के सामने जाएंगे तो results automatically आएंगे चुमबक को एक जगे रखती जिए लोहा अपने आप खिचा आजाता है बशर्ते चुमबक में magnetic power हो attract करने की शमता हो attract करने के ions हो attract करने की पूरी की पूरी काबलियत हो इन सभी तर्कों का use करके हमने extreme में अपने आपको people magnet में convert करना है कि हम beach party जाके खड़े हो जाएं कुछ भी पहन के खड़े हो जाएं कैसा भी ओड़के खड़े हो जाएं तो हमारी बातों में वस ओर हो हमारे विचारों में वह उसर हो कि चारों तरफ से जितने भी लोग हैं वह सभी लोग मेरी तरफ खड़े चले आएं वह विचारों से परभावित होना चालू हो जाएं बजाए इसके कि हम उनको ये बताएं कि मैं एक वैक्ती की वीडियो सुनवा हूँ है या मैं एक वीडियो बेजूँँगा या एक ओडियो तरह साथ शेयर करूँगा तो उस वैक्ती को सुनियो तेरा जीवन बदल जाएगा इसके बजाए सामने खड़े खड़े एक्जमपल दो उसको वह वैक्ती ही दे दो वह वैक्ती नहीं जिसकी वीडियो थी वह वैक्ती जो सामने खड़ा है उसको वो वैक्ती देतों कि वो कहा रहा है बोले कि मैं तेरे को देखके देख रहा हूँ तो मेरी सिंदिगी बदल ली है मैं तेरे को सामने खड़ा देख रहा हूँ तो मुझे motivation मिल रहा है मैं तेरे को देख रहा हूँ मुझे energy मिल रही है मैं तेरे को देख रहा हूं तो मुझे पता लग रहा है कि इस निगेटिव दुनिया में भी हरियाली है Let you be that person जिसके बारे में लोग ये बात बोलना स्टार्ट करें कि when I met you, when I started discussion with you जब मैंने तरे से बात करना चालू किया तो मुझे पता लगा कि ए दुनिया कितनी हरियाली की बरी बड़ी तब मुझे पहली बार लगा कि दुखों के अलावा इस दुनिया में अगर कुछ कमाई करने लायक चीज़ें तो ऐसी बहुत सी चीज़ें है पहली बार मुझे पता लगा तुझसे मिलके कि लोग अच्छे भी होते हैं इंसान अच्छे भी होते हैं पहली बार मुझे पता लगा कि अगर मुझे मदद चाहिए तो मैं किस तरफ देख सकता हूं पहली बार मुझे पता लगा कि मैं real life में inspire हो सकता हूं कि मैं bollywood के hero या heroines को देखने की जूरत नहीं है मैं तेरे से मिल के समझ गया कि मैं inspire हो सकता हूं मेरी जंदगी में भी प्रेणा हो सकती है और प्रेणा का स्तोर्थ तू है तो ये सभी चीजे जो हैं हमें वो इंसान बनना है ये ट्रेनिंग से एकर आपको कोई expectation रखनी है तो बस इतनी रखनी है कि इन ट्रेनिंग्स में इन शब्दों के दोरान इन शब्दों से इस energy से इस उर्जा से इस उत्सा के साथ जिस भी तरीके से चीक के चिला के प्रेम से हसी मजाक से मैंने जो भी आपको बात करने की कोशिश करी है वो सिरफ और सिरफ एक ही चीज पोचाने की कोशिश करी है कि हर काम्याब व्यक्ति के हर स्कारात्मक व्यक्ति के हर अच्छी जीवन शेली जीने वाले व्यक्ति के कुछ principles हैं और मैंने बस केवल एक कोशिश की है कि मेरी बातों के माद्यम से मेरी उर्जा के माद्यम से मेरी शब्दों के माद्यम से वो सब चीजिया आप तक पहुँच जाए अब आपको खुद को एक homework देना है उस homework में ये है कि आपको ये trainings बार-बार सुननी है इनसे जो तरक आपको समझाते हैं self-talk में या किसी के साथ discussion करके या applying के साथ discussion करके या team के साथ discussion करके उनके notes बनाने हैं कि ये principle मेरी समझ आ रहा है जो principles बताए गई है उनको पहले आजमा के देखना है जब वो principles आपको result देने लग जाए तो उनपे stamp कर देना है उनपे मोहर मार देनी है कि मैं इन principles के साथ आज के बाद जीने वाला हूँ क्योंकि इसने मुझे result दिये result क्या दिये अच्छे पारिवारिक संबन दिये घर में positivity का महोल दिया टीम बननी चालू हो गई दोस्तों में relationship सुधार हुए मैं थोड़ा सा हलका या मैं बोलू ज़्यादा मजबूत महसूस कर रहा हूँ कोई वेक्ती हलका नहीं महसूस कर सकता इसको thanks बोलने के बाद actually में क्या है thanks बोलने के बाद आपको एक by default एक inherited मजबूती आ जाती है पहले जो विचार आपके दिमाग पे बोज बनके बैठे हुए थे जिन विचारों ने आपको दबा के रखा हुआ था जिसकी वज़े से आपकी personality आपका वेक्तित तो कमजोर हो रहा था वो विचार वो personality किसी को थेंक्यू बोलने के बाद मजबूत हो गए आपको उस दिन के बाद एक चीज और पता लगी कि मैं वो शक्स दुनिया में कि कोई मुझे थेंक्यू बोले ना बोले कोई मेरा करा हुआ अपनी जिन्दीगे में काउंट करे ना करे लेकिन मेरे पास एक अधवुत ताकत है मेरे पास एक अधवुत शक्ती है एक एनरजी है कि मैं दूसरों को थेंक्यू बोल सकता हूँ आपको पहली बार अपनी उस ताकत का आमना सामना हुआ जो ताकत आप में बहुत पहले से परकृती ने दे रखी थी इश्वर ने दे रखी थी लेकिन आपने उस पर कभी काम ही नहीं किया आपको लगता ही नहीं था कि इस जूटों की और कृतगन दुनिया में आभार ना मानने वाली दुनिया में थेंक्यू ना बोलने वाली दुनिया में मैं एक परस्णेलिटी हूँ उनके गंदे एक्षनों के बावजूद भी सही दिशा में जाके अड्रस कर सकता हूँ मैं वो शक्स हूँ जो छोटे सोच लोगों की छोटी सोच देखने महसूस करने के बाद भी उसको नकार के उनकी अच्छाईयों और खूबियों को डूंद के उनको उस चीज़ के लिए शुक्रिया अदा कर सकता हूँ ये जो एक छुपी हुई ताकत थी जिस पे हमने परदा डाला हुआ था ये ताकत अनलोक हो जाती है किसी को फोन करके ठेंक्यू बोल देने से ये एक principle है कि जिस ताकत के भंदार को आपने जबरदस्ती नेगेटिव दुनिया को सुन सुन के सुन सुन के चुपा लिया है और इतनी बड़ी ताकत के हत्यार को आपने exercise करना बंद कर दिया है उन जंग लगे हत्यारों को बाहर निकाल लिये ये वो समय है जब हमारे को ये 15 लीटर का या 15 किलो का डंबल दे देंगे तो वह वैक्थिया हम पहले दिन जिम जाते हैं 5 किलो का डंबल मारते हैं तो था ना 10 बार की exercise हम करता है रेपेटिशन करते हैं आउने तो डंबल इतना भारी लगने लगता कि 10 रेपेटिशन के बाद हम छोड़ देते ओ, ले दस घंटे भी नहीं धका पाएगा क्योंकि अब मेरे शरीर की शमता बढ़ चुकी है, मेरे शरीर की ताकत बढ़ चुकी है, यह जो पांच किलो के डंबल नहीं बच्चों से नहीं लगता ना, इस पांच किलो के डंबल को तो मैं एक महीने से 200, 200, 500, 500 रेपेटेशन मार रहा ह I need more weight to do in little time, मेरा वजन बढ़ा दे ताकि मैं कम टाइम में ही वो result आउटपुट ले आउँ, जिसकी की मुझे जरूरत है क्योंकि यह 5 किलो तो मेरे उपर result देने के लिए 10 साल भी परियाप्त नहीं है, क्योंकि इतना तो मैं already कर चुका हूँ, तो आप उसके बाद वो डंबल हलका हो गया, या मेरा जो weights थे डंबल के वो अब हलके हो गए है, आप में एक अदबुत ताकत आ गई है, 15 दिन exercise करने के बाद, एक exercise repetitive करने के बाद, आपके शरीर ने, आपके biceps ने, आपकी mass patient वो मजबूती हासिल कर ली है, कि आपको यह डंबल का वजन वजन लगत ही नहीं है, आप बोलते ही यह डंबल तो बहुत हलका है, मेरा तो इससे काम भी नहीं होता आज की तारिक में, इसी तरीके की ताकत जब हमारे शरीर को बदलती है, तो यह जो principles मैंने बता, यह वही डंबल है, जो हमारी मानसिक ताकत लगाते हैं, ब्रेन का कोई exercise नहीं है, आप डंबल उठा के इसको मजबूत नहीं कर सकते हैं, ब्रेन के लिए अगर कोई चीज डंबल का काम करती है, तो वह विचार करते हैं, आप कितना बड़ा विचार उठा सकते हैं, उस पे कितनी देर self-talk कर सकते हैं, या उस पे कितनी देर like-minded आदमी के साथ बात कर सकते हैं जब हम brain के साथ exercise करते हैं, विचारों को machine बना लेते हैं, और colleagues को like-minded को या खुद को trainer बना लेते हैं, कि मैं खुद का trainer हूँ, अगर जिम में कोई trainer नहीं होगा दोस्त, तो किसको trainer बनाएंगे, खुद को ही तो trainer बनाएंगे, फिर जो आता है, जहां से सीखा है, उसी को आज मैंगे, self-talk करेंगे, अगर कोई like-minded मिल जाता, कोई trainer मिल जाता, कोई mentor मिल जाता, तो उसके साथ करेंगे, तो विचार जो है, वो brain के dumbbell है, जब ज़्यादा अच्छे विचार उठाते हैं, जब बड़ी सोच उठा लेते हैं, बड़े विचार उठा लेते हैं, और उनके आपने खुद पे result निकाल लिए, तो फिर ये तैह है, कि field में आपके result बहुत बड़े होंगे, अगर आपने training से खुद को एक product बना लिया, तो इस product का production बहुत बड़ाएगा, market के अंदर, इस चीज़ की confirmation है, ये तैह है, तो expectation setting, trainings के शबदों को दोरा के market से cable 2 या 3% है, ये video forward करके, team join करा के, 10 से 20% है, 30% हो जाएगी, audio सुनवा के भी इतना ही ratio मिलेगा, लेकिन इस training को use करके, आतम साथ करके, खुद के अंदर change करके, साथ में इसको forward करके, जो result है, वो 130% हो जाएगा, तो अगर आपको सफलता guaranteed चाहिए, 20-30% नहीं चाहिए, 2-3% नहीं चाहिए, तो हमारे को काम क्या करना पड़ेगा, we need to be product of the product, and product is training, and next product should be you, तो ये मेरा आज जब ये मैं session business के end करने जा रहा हूँ, या आज complete करने जा रहा हूँ, तो उसमें ये है, appliance आज कल मैं देख रहा हूँ, कि appliance इन दुनों ट्रेनिंग के दोरन अपनी team को call नहीं करते हैं, life session सुना, घर बैट गए, मैंने phone कर लिया, feedback पूछ लिया, like minded लोग आपस में बात ही नहीं कर रहे हैं, लोगों ने अपनी team हों से discuss ही नहीं किया, कि तुझे training में क्या अच्छा लगा, क्या सुना, क्या बढ़िया लग रहा, तेरे क्या विचार इस बारे में, इतना golden time उप तो काम हो गया, auto mode में काम हो जाएगा, कोई काम auto mode में नहीं होने वाला boss, आप अपनी सफलता को खुद रचेंगे, पहले से लेके last तक लेके जाएंगे, सफलता लगातार किये गए, प्रियासों का नतीजा होती है, किसी दूसरे के कंदे पे बैट के चीज़े नहीं हुआ क टीमें अपलाइन से पूछें, कि सर आपने कौन-कौन सा चेंज किया, आपने किस चीज़ को बेतर समझा, आपने कुछ करके देखा, आपने किसी को thank you बोल के देखा, सवाल करी अपनी अपलाइनों से, अपलाइन अपनी टीमों से सवाल करे, कि तूने कुछ करके देखा, क क्या अच्छा लग रहा क्या बैतर लग रहा है बाहर नहीं जा पा रहे हैं लोगडाउन में अपने परिवार के साथ उनको gratitude एक्सप्रेस किया माबाप को एक्सप्रेस किया या बच्चों को एक्सप्रेस किया या भतीजे को किया भांजी को किया आपने घर में बैठे किसी व अपनी अप्लाइन्स से बात करिए, अपनी टीम से बात करिए, अप्लाइनों के अप्लाइनों से बात करिए, सिस्टम में एक information का यूग बनाईए, लगातर कोल करके एक दूसरे चेके information बाटिए, एक दूसरे से discussion करिए, तभी ये चीज ग्रोव हो पाएगी, सुनखे घर ब मन्थन करने से हुगा, खुद से मन्थन करिए, टीमों से मन्थन करिए, नई चीजे निकलेंगी, आपके दिमाग में हो सकता पीज किसी तरीके से गया हो, दूसरे की दिमाग में और बहतरीन तरीके से गया हो, दो बहतरीन विचारों को सुन के हो सकता है, नई प्रजाती, एक नया hybrid विचार निकले, जो इससे भी खुबसूरत हो, तो विचारों की कोई सीमा नहीं है, अच्छाईों की कोई सीमा नहीं है, जो मैंने बोल दिया कोई ये अंतिम शब्द नहीं है, जब आप discussions करेंगे, एक दूसरे से करेंगे, बहुत अच्छी अच्छी आत्माएं तो उसके बाद भी होगा, कल्पना मेडम केरिये, सर मैं अपनी डाउन लाइन से बात करती हूं, डेली अपलाइन से भी करते हैं, मैं हम सवाल यह है, और अपलाइनों के अपलाइनों से भी करते हैं, ये भी एक सवाल रहेगा, तो डाउन लाइन से करते हैं, ये बहुत बह विचारों के बाद यहां तक पुची है आज जो मानव का विकास हुआ है यह बहतरीन लोगों के समय समय पे आया बहतरीन विचारों की वज़े से है तो हमारे को इससे भी ज़्यादा बहतरीन विचारों को निकालना तो उसके लिए discussion करना होगा राइट दूसरी बात क्या है यहाँ पर मैं बात करना चाहूँ आज objection handling की अब एक और चीज़ को technical करते हैं objection handling क्या होती है objection कैसे handle करे जाते है कई लोग आते हैं अब objection handling ज़्यादा तर हमारे दिमाग में क्या होता है पहले मैं बता देता हूँ 99.99% लोग 99.99% लोग जिनके दिमाग में आते हैं वो self objection होते हैं एक training हुआ एक topic सुना एक meeting देखी एक business opportunity सुनी और आपने पता क्या बोला मान लो sir लोगों ने मेरे से ये पूछा कि हमारा protein जिस गाए के दूछ से बना है उस गाए का रंग कैसा है तो हम क्या रंग बता सकते हैं या एक objection मान लो ये आ गया कि भाई तू ये बात बता तो रहा है लेकिन तरी हल्दी में 5% कुरकुमी ना हुआ तो क्या होगा actually मैं आप एक चीच सोचके देखिए कि अभी आपने विचार सुना था अभी आपने प्रड़क्स सुना था अभी आपने प्रेजेंटेशन सुनी थी और आपने भी पहली बार सुनी है और अभी से objection पे आपका दिमाग चला गया क्या ये objection आपको market से आए है परसनेलिटी से निकल के आए है हम इसको बोलते हैं टेक्निकल भाषा में devil's advocacy devil's advocate करते हैं हम पहले से ही नकारतमक personality से हमारा जो brain का सबसे नकारतमक हिस्सा है हम किसी भी विचार के बाद सबसे पहले उसको activate करते हैं उसमें चाबी वरते हैं हम सबसे पहले अपनी negativity से पूछेंगे कि अगर मेरी negative personality जाग जाए तो मैं उसके सवाल क्या करूँगा क्योंकि हम ये मानते हैं कि हमने अगर अपनी negative को tackle कर लिया positive तो tackle होई जाएगा सब focus जो होता ना वो अरजुन की तरह होता चिडिया की आख मतलब चिडिया की आख आपको दुनिया में positive ढूणना है positive खोजना है तो अपना positive सबसे पहले खोजिए अगर आपको negative ignore करना है दुनिया की negativity को ignore करना है तो सबसे पहले खुद की negativity को ignore करिए जो जंडा आप उठाते हैं वो तो अपनी नेगटिव थोट का जंडा उठाते हैं अपनी घटिया सड़ी हुई दक्यान उसी सोच का जंडा उठाते हैं जो सोच अपने आपको सड़ा चुकी है उस सोच का सवाल ढूंड के रखेंगे अगर किसी को कोई सवाल रखने क कर दिया जाए तो पॉजिटिव नहीं रखना चाहेगा वो अपनी दक्यान उसी ठकी हुई छोटी सोच से पूचता है कि तू बता तू मेरी घटिया सोच मेरे घटिया किरदार मेरे अंदर के बसने वाले अधेरे तू बता तेरा सवाल क्या होगा और मेरे अंदर का बसा हैं मैं तो ऐसे ऐसे सवाल दे दूँगा किसी के बाप से नहीं सुल जाएंगे तू इससे यह पूछी सादमी से तू इससे यह पूछ आपकी जो खुद की परसनेलिटी जिसको आपको दबा के अंदेरे कोने में बंद करके फेक देना था और जिस पोजिटिविटी को बढ के खंगालता है कि तू उठ तू सवाल पूछ क्योंकि अगर तू मेरे अंदर के घपियापना अगर इससे शांत है तो फिर सभी शांत होगे अब्जेक्शन जब आएगा तो उस अब्जेक्शन का जवाब भी दिया जाएगा लेकिन अब्जेक्शन आने तो दो क्या पता अब भी से क्यों नकारात्मक सोच बनानी है जब आएगा तो भी नकारात्मक नहीं बनाएंगे उसका समाधान डून लेंगे लेकिन नकारात्मक ताको आ तो जाने तो उसको अंदर ही जनम देने की जिद्ग्यों पाल लिए किसलिए क्योंकि ऐसे टाइम पर हमें अपनी संगती पर वरोसा होता है कि मैं तो चल फिर भी थोड़ा पोजिटिव हूं लेकिन अपनी संगत्तों में जानता हूं मैंने पाले क्या है जब हम लोग यह बोलते हैं सर मेरे लोग नहीं सुनेंगे तो आप यह समझे कि आस तक अपने पाले क्या है जब आप यह मानते हैं कि बहुत मेरे लोगों के अंदर नेगिटिवटी बहुत हैं अगर तेरे लोगों के अंदर नेगिटिवटी है ना तो एक बात मैं तिरे को आज मूँपे बोल रहा हूं वो तेरे लोग हैं तूने नेगिटिव लोगों को अपन जिंदगी में पाला है negative लोग तेरे किसे ने किसे interest के थे तू है जो व्यक्ति negativity पे जिंदा रहता है अगर तू ही negativity पे जिंदा ना होता तो तेरी संगत में ये लोग होते कैसे अगर आप positive शक्स हैं आप सही शक्स हैं तो आपने ऐसे लोगों को पाला ही क्योँ जीवन में स्थान दिया ही क्योँ आपको जब कुड़ा पसंद नहीं है तो आपकी जिंदिगी में कुड़ा क्यों आ रहा है इस कुड़े को अपने क्यों ऐक्यमुलेट किया हुआ है अगर आप सती-सावितरी हैं तो यह सब characterless औरते आपके circle में touch में आई कहां से अगर आपको अपनी संगत के negative लोगों पर वरोसा है तो आपको एक चीज का यकीन भी रखना पड़ेगा कि कुछ गुना तो आपने भी किया है आपको भी negativity में बड़ा मजाया तभी तो यह पाल के बैठे हो अगर आज यह सुधार आप अपने आपसे नहीं करेंगे और संगत नहीं बदलेंगे तो फिर इस जिन्दगी का नरक बनना तो ते कर दिया हमने बता दिया है कि मैं devil's advocacy करता हूँ devil's के principle से जीता हूँ और मेरी life भी शैतान आतरित life होगी इस जिन्दगी में कभी भी हर्याली नहीं होगी इस जिन्दगी में सब कुछ black and white रहने वाला है हम अपनी जिन्दगी के negative लोगों को support नहीं करते हैं बलकि उनको support करते हैं support करने की बजाए support कर देते हैं वो negative लोग हमारे दिल में हमारे जहन में अपने दिल का अपने जहन का अंधेरा हमारे दिलों में खोज रहे होते हैं वो जगह डूंड रहे होते हैं कि मेरे पास अपना अंधेरा बहुत बढ़ गया है मे तेरे दमाग में भी प्रमातमा ने ढाई गिलों के बेज़ें में बड़ी सी जगह दे रखी है। अपना सारा कुछ तु मेरे यहां उतार जा। यह कुढा मेरे को ढम कर जा, यह नेगरिटिवीटी सारी की सारी तर्व कर जा। मैं इस जगए को कुड़े तान बनाना चाहता हूँ, we do this thing, हम उनकी पहचार नहीं करते हैं, हम उनको सपोर्ट करते हैं, हम उनको अपनी जिंदगी में जगए देते हैं, हम उनको identical twins बना लेते हैं, हम उनको बोलते हैं, brother from another mother, अरे जो व्यक्ती जिंदगी में आपको कमजोर कर रहा, आपको अंधेरा दे रहा है, इस दुनिया को ये बताने के बजाए की हराली दुनिया है, आपको ये बताता है की काली दुनिया है, उस आदमी का साथ देने का इतना बड़ा क्या decision हो गया है, इतनी बड़ी कौन से ने एक चीज कहा था कि धरम के लिए तात ये प्रतिग्या तोड़ देनी चाहिए थी, कोई भी प्रतिग्या धरम से बड़ी नहीं होती है, आज जीवन में बानों के शेया पे लेटे और वो भी अपने प्रियप होते के हाथो लेटे हो, तो उसके पीछे ये जूठी प्रत प्रतिग्या जो कि अधरम के फेवर में चली गई थी, उस प्रतिग्या को तोड़ने के लिए वो वैक्ती तयार नहीं हुआ था, क्योंकि उस प्रतिग्या से उनका नाम जुड़ गया था, उनका नाम विश्रम बितामा पड़ गया था, ये प्रतिग्या टच वुड़ तक मैं यह बोल दूँआ नेगेटिव लोगों को जिंदगी में मत रखो लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यहां जानी कि हमें यह पता ही नहीं कि कौन वैक्ति नेगेटिव है और उस नेगेटिव एक्ति को मैं पहचानू तो पहचानू कैसे आपने बोल दिया दूर रखो मैं दिल से मानता भी है मैं दूर रखूंगा मैं दूर रखना भी चाता हूं लेकिन पहचानू कैसे जब में यह बात बता रहा हुँ कि आप नेगेटिव वैक्तिव को पहचाने कैसे तो दो केटेगरीज आएंगी दोस्त ये टोपिक जितने जो मैं आज ले रहा हूँ ये टोपिक जितने सच्चे हैं उतने समवेधन शील भी है जितनी टृथफुलने से इन टोपिक्स में उतनी संसेटिविटी भी है इन टोपिक्स को बड़े गोर से सुनिएगा और बड़े गोर से इन पर डिसिजन लीजिएगा गलट डिसिजन मत लीजिएगा जिंदिगी और नरक मत बना लीजिएगा जब मैं आपको negativity की पहचान बताऊँगा नेगिटिव लोगों की पहचान बताऊँगा तो आपके साथ दो चीजे निकल के आ सकती है कि ये negative लोग आपके उन relations में भी निकल के आ सकते है जो relations तोड़े नहीं जा सकते मैं कई लोगों को बोलता हूँ कि जिन रिलेशन्स को तोड़ नहीं सकते या छोड़ नहीं सकते पर्मानेंट छोड़ नहीं सकते उन रिलेशन्स में जादतर नाराज मत हुआ करो मुँ मत मुड़ा करो ज्यादतन नराज की मत रखा किरो क्योंकि जिस relation को आप जानते कि आफ ना तोड़ सकते हैं उसमें कुछ समय भी नराज की रख्या बरबाद क्यों करना उसमें माफी दे दिया करो या ले लिया करो और बड़ी जल्दी करा करो या तो आप इतना हो जाएं वो नहीं कर रहा हुआ आप कर दो आप नहीं कर रहें वो कर दो इसमें ऐसे सवाल नहीं लाने चाहिए कि मैं कितनी बार करूँ अरे जब जो रिष्टा नहीं टूट सकता तो उसमें तू हजार बार कर करोड़ कर लाक बार कर फरक क्या पड़ता इस चीज से भाई करते ही रहन लोगों में सुधार लेकर आईए आप अपनी personality के सुधार से उनको अफगत कराईए उनको आपका औरा महसूस होने दीजिए और अगर यह नहीं हो सकता तो उन लोगों के साथ negatively behave मत करिएगा कम से कम यह first chapter है यह first बात है जो मैं आप लोगों से बोलना चाहता हूं जो लगा कमेंट का दर्जा बहुत गटिया था दोयम दर्जे का कमेंट था बड़ा negative बात बोला उठाया ब्लॉक कर दिया जवाब भी नहीं देना क्योंकि एक ऐसा रिष्टा जिसको तोड़ भी सकता हूं चोड़ भी सकता हूं और रिष्टा ना तूटे तो बंदा भी तोड बेगे उसकी कोई जरत हैं निकाली उसको लाइक से नेगिटिव लोगों की पहचान क्या होती है इनकी बुनियादी चार पांच पहचान होती है जो मैं आपको बताता हूं और आप पहचान लेंगे इन टोपिक्स को आप नोट डाउन भी कर सकते हैं लिख सकते बरना वीड कोई आदमी 90 जूट बोलता सच बोलता है और उसने एक जूट बोल दिया और नियत से बोल दिया नियत साथती की चलिया किसी का भला हो जाएगा और इस आदमी ने एक जूट बोल भी दिया उसमें कि एक मैनुपलेटिड सच बोल दिया तो यह लोग क्या कहेंगे मेरी नज से तो इसके अंदर अंधेरा बहुत है दूसरों के 90 सच को इगनोर करके एक जूट को पकड़ के बैठ गया असलियत में तो यह आदमी बहुत ज्यादा नेगिटिव है 90 सर्विस को भूल गया एक सर्विस के फॉल्ट को आगे बढ़ा रहा है इसका मतलब यह आदमी बहुत न हर सत्य को नकार देंगे यह एक्सेप्शिंस को चेक नहीं करेंगे यह नहीं चेक करेंगे सो में से कितनी बार सही कितनी बार गलत एक गलती हो जाए उसको बलें गलत तो गलत रहेगा एक गलती सो सो गलती यह लगातार उस टोपिक को एक्स्टिमिटीज में बात करेंगे न मैं तो ऐसे लोग देखें जिन से दस हजार का करजा नहीं उत्रा वह जिंदिगे मरी गई तरह तो दो लाग चले गए तू कैसे करेगा या मैंने तुरे लिए बड़ा दुखी हो रहा हूं अच्छली में कोई आपके लिए दुखी नहीं अंदर से बड़े मजे में हैं अंदर से इसको खूम मजा रहा है कि आपके दो लाग डूप गए अंदर से तो इसकी दुआई है साल है कि दो के डूपे बीस लाग डूपते हैं यहां पर लेकिन बाहर से डोंग रच रहा एक्स पैसा खतम ही नहीं होंके देगा और दूसरे किसी को बोलेगा यह तो यह तो भुखा मर रहा है चाहे वो बिचारा बिना करज के अपनी रोटी चला रहा है अपने परिवार की रोजी रोटी चला रहा है बिना किसी मांगे किसी से मांगे अपने परिवार को दाल लोटी खि तर नहीं करेंगे क्योंकि उसके पास बहुत ज्यादा पैसा नहीं है इसलिए क्या करें उसके बस कुछ नहीं है वह तो कुका मरता है लेकिन दूसरा वेक्ति चाहे बैंक के करजे से हो बैंक के करजे से बीमड़ू चला रहा हो उस लोगों का गुंगान ऐसे करेंगे ऐसे करे आए हैं आदर्शों की बात करेंगे तो उच्छों की बात करेंगे ऐसे आदर्श जो लाइफ में प्रैक्टिकल ही नहीं सकते मैं अगर मोदी की जगह होता ना तो मैं तो ऐसे कर देता मैं अगर उसकी जगह होता ना मैं तो वैसे कर देता अगर मुझे किसी ने ठग लिया होत ते कहां घोली मारी तुने तेरे इंटरनेट कनेक्शन को छोड तेरे को जिसने सिम्म दे रखा उसने तरह को ठग लिया तेरी कॉल डॉप होजाती उसने इस बात के पैसे लिये थे कि तरह को निरंतर को तो टेगा तरह को अच्छा देगा तरह को तोफी देने वाले ने ठग यभः को बच्चों को ठुट वाला चाहए एक बूंद मिलाके दे गया उसने पानी मिला दिया तरह को ठुट लिया कहां झी कुछ कर देता तु अपणगर में अपनी कुर्सी पर आस bureaucracy 먹고 तू ने क्या कर लिया अपने घर कई लोग पूछ रहे थे कि भाई इसने चंदा दिया उसने चंदा दिया तो बाकी ने कहां गए बाकी लोगों ने चंदा क्यों नहीं दिया तुने खुद क्या चंदा दे दिया तुने खुद पीम में क्या दान दे दिया तु दूसरों से पूछ रहा है कई लोग पूछते ह कि दूसरों ने क्या दान दिया तुमने खुद क्या दान दिया पहले खुद तो बता दो एक बार गरीबों की मदद करनी चाहिए हर इंसान को चाहिए क्यों गरीबों की मदद करे आपने क्या कर दिया सरकार को चाहिए कि हर गरीब को खाना खिला, तूने कितने गरीबों को खाना खिला दिया ऐसे आधर्शों की बात मत करो खोक लोगी, कई लोग नेटोक मारकेटिंग में करते हैं कम्पनी का प्लान ऐसा होना चाहिए, फ्रेशेस को पैसा जाए, लीडर्स को ना जाए कई का होता है ऐसा पैसा होना चाहिए सर जो लीडर मेहनत कर रहे हैं उनको पैसा जाए फ्रेशर्स को ना जाए वो बूखे मर जाए प्लान सर ऐसा होना चाहिए जो नेटोकर के favor में हो कमपनी बेवकूफ हो ने खोली हुई है कमपनी के favor में क्यों ना हो प्लान ऐसा हो प्रोडक्ट ऐसा हो कि लीडर को बिजनेस वोल्यूम ज्यादा मिले क्यों कंपनी मूर्ख है कंपनी ने करोड़ों रुपए लगा रखे जब इक नेटो कर बात करता है कि सर मैं यहां पर पैसा कमाने आ रखा हूं तो कंपनी यहां पर चंदा बाटने के लिए हुए है कि तीम यहां पर चंदा बाटने के लिए हुए है फ्रेश चंदा बाटने के लिए हुआ हुआ है कंजूमर्स यहां बना बेवकू बनवाने के लिए हुए क्या बात कर रहा है एक्स्ट्रिमिटीज में बात नहीं की जानी चाहिए एक्स्ट्रिमिटीज की बात ने ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, लेकिन जो नेगेटिव आदमी होते ना, वो घोर जुटे आधर्शों की जो practical नहीं उन आधर्शों की बात करते हैं, आधर्श बहुत जरूरी है, लेकिन आधर्श सीमा तक जरूरी है, जितने निबा सके उतने आधर्श जरूरी है, ये अंधे आदर्श नहीं चलते हैं. और अगर अंधे आदर्श चलाने भी हैं तो चलाइए. मैं सहमों, तुम रिश्वर करे कि अब आधे आदर्श चलाने की ताकत हो. लेकिन उसमें व्यक्खान मत करिये, उसको करके दिखाईए. negative आदमी जो करनी रहता उसके बारे में भी बात चड़ा के करता है उसके बारे में भी practical बातें नहीं करेगा चड़ा के करेगा जूट के साथ करेगा तो ऐसे खोकले आदर्शवादी लोग negative होते हैं जो extremities में बात करते हैं इन लोगों से पूछो कि ऐसा कौन सा कंपनी कर रही है सारी कंपनी ऐसा कर रही है यह जो समेटते हैं ना हर चीज को यह हर चीज को समेटते ही ऐसे हैं कि यह सब इंक्लूड करेंगे सब को कि तुने लास्ट टाइम यह चीज कहां होती है सब जगह होते हैं यह जो आदमी सब सब बोल दिया उसके बाद इसको कुछ बोल दो तो सब लुटेरों की जगह है उसको तो छोड़ दो हर example का exception बोलेगा ये निगड़िव आदमी की पहचान है सब जगे यही होता है सब यही करते है या कोई नहीं करता कहीं नहीं होता हर जगे सब जगे या कहीं नहीं इसकी जिंदगी में संसार में कोई reference object है ही नहीं कोई reference ही नहीं या तो सब जगे है या कहीं नहीं है, या तो सब लोग करते हैं कोई नहीं करता, या तो मेरे साथ हो रहा है या किसी के साथ भी नहीं हो रहा, ये व्यक्ति जो हैं ये नेगरिव लोग पैचान में आ जाते हैं, इनके शब्दों से इनकी नेगरिव डीना बाहर छलक छलक के ब जंपल नहीं है इसलिए चीजों को जनरलाइज करना पसंद करते हैं यह सब को गहरना पसंद करते हैं जाती को गहरेंगे सब को धर्म को गहरेंगे सब को मनुश्यों को गहरेंगे सब को यह एक सरकल मार के क्योंकि अलग-अलग चीजों को segregate करके बता सके इतनी बुद्धी नहीं है, इसलिए अपने साथ सभी को लपेट लेते हैं, तो ये एक पहचान है नेगिटिव लोगों की, इस पहचान को उनके शब्दों को ध्यान से सुने, identify करें, अगर वैक्ति ऐसी बात कर रहा है, जूटा आदर्श की बात कर रहा है, तो उसके अंदर नेगिटिव बस्ती है, तो नेगिटिव लोगों से थोड़ा संबल के, दूसरी बात, ये हर चीज के सेंटर में खुद को रखेंगे, और हर बात का मतलब निकालेंगे, आप इनके पास गए, बोले मेरे को या तरी ये बात अच्छी नहीं लगी, तो आपने बोला कि मुझे तरी बात अच्छी नहीं लगी, ये सामने इस क्या बोलेंगे, इसका मतलब तरको मेरी बात बुरी लगती है, अरे बाई, कितना नेगिटिव आदमी तुम मैंने तरह मुझे बोला तरह कि ये बात अच्छी नहीं लगी, तू आगे से बात कर रह कि ये बात मुझे बुरी लगती है, मैंने तरह को कभी कुछ बोला ही नहीं, मैंने कुछ कहा ही नहीं, मैंने बोल दिया कि ये वाली कि शर्ट अच्छी नहीं लग रही, इतनी बुरी शर्ट तो नहीं बेन लखी मैंने, अरे बहीं मैंने कि बोला तरह शर्ट बुरी है, मैं मतलब बुरी है यह कोई मतलब नहीं हुआ अपना घुसाना जरूरी नहीं है या जैसे अपने बोला मेरे को तो यार मोदी अच्छा नहीं लगता मेरे को बहुत अच्छा लगता है मैंने का ही नहीं मैंने बोला मुझे अच्छा नहीं लगता मेरा तक सुनने मैंने तरह से का ही नहीं तुझे अच्छा लगता बुरा ल रहता है वाइट कलर तो अच्छे नहीं होता है ब्लाक बहुत बढ़िया होता है अरे भाई तुझे लगता होगा मैं भी विचार रखने का अधिकार हूं सम्विधान के fundamental lights मुझे भी दिये गए हैं मुझे भी प्रकरति और प्रमात्मा के दोवारे expression का light मिला है जितना 13 राइट है उतना ही मेरा night है तो दोनों के right की कदर कर तेरा right हो गए इसका मतलब यह नहीं कि दुनिया में किसी का right ही नहीं सबर होंगी हो गए है यू कुड भी right है अदै डोट आदमी एक मत ना हो तो भी सही हो सकते हैं सहमती एकमता सहमता ये अलग-लग शब्द है सहमती एकमती एक हो सकता कि हम दोनों के विचार एक जैसे हो एक हो सकता हम दोनों के विचार एक जैसे ना हो लेकिन हम सहमती रखते हो कि चल तू भी ठीक है मैं भी ठीक हूँ ये बात ऐसे भी हो सकती है दो व्यक्ति एक ही मुद्दे पे सही हो सकते हैं हमें दूसरों के साथ रहने की आदर डालनी चाहिए उनके अधिकार का सम्मान हमें करना चाहिए ये positive व्यक्तियों की पहली निशानी और negative व्यक्तियों की निशानी है वो अपने अलावा किसी के भी विचार को एहम मानते ही नहीं है उनके अलावा ना तो इस दुनिया में किसी को जानकारी है सब बेवकुफ है इसलिए इवक्ति बोलता है क्योंकि ये सिर्फ अपने को जानता है अपने को पूरी दुनिया मान लेता है अपने को ही सब मानता है इसलिए बार-बार बोलता है मैं सब जानता हूँ, मैंने सब देखा, मैंने सारी दुनिया देख लिए, मैंने सारी कमपनिया देखी है, मैंने सारी इंशुरेंस करा के देख लिए, मैंने सारे जाट डील करें, मैंने सारे ब्रामन डील कर रखें, मैंने सारे बनिये देख लिए, मैंने सारे मुसलमान देख ना अपने से भार कुछ मानता है ना इसने अपने अलावा जिंदीगी देखिए ना दुनिया यह कुए का भी मेंड़क नहीं है यह वह जो स्ट्रोव आती है ना कोल्डरिंग की जिससे में जूस पीते हैं उसका मेंड़क है इसका एक ही पाइप एक खुद उसके भार कभी निकला ही नहीं है यह समझता है कि जो इसने जान लिया जो इसने मान लिया जो इसने महसूस करा जो इसने देख लिया वही सब कुछ है कि कुए का नहीं है पाइप का मेंड़क है इसलिए इससे सब पता है रोविंग शर्मा को स सबसे सलाई ले रहा है इसे सब पता है से डौकेसी भी आती है यह डॉक्टर भी यह प्रडेक्ट प्रडूसर भी है यह कंटेंट राइटर भी होते हैं यह अच्छे वक्ताबी होते हैं यह परधान मंतरी भी होते हैं यह सब कुछ होते हैं why Japanese २ ए कि न je successful होंगे ना होने ओंए ये इनकी शर्त है जिन्दगी में मैंने कामियाब होना नहीं तुम होके दिखा दो मेरी संगत में नाम बदल दूं ये आदमी डेयर लेके चैलेंज लेके धर्ती पे आया है यह उस उपर वाले को अशुरेंस दे काया है कि मेरे जिन्दा रहते अगर मेरे सुनने वाले लोगों ने अगर सरकामया भी हासिल कर ली न तो उसी दिना मुझे मुझे मृत्यू दे देना मैं सुसाइड कर लूँ और यह सच में सुसाइड कर लेंगे अगर नेगटिव लोगों को लोग सुनना बंद कर दे तो सच में सुसाइड कर लें यह उस इश्वर को एक गारेंटी दे का होता है कि जब तक इस धरापे मैं रहूँगा तब तक मैं आपको गारेंटी देता हूँ इस धर्ती पे ना कामया भी आईगी ना आने दूँगा केखड़े तो एक दूसरी की टांग क्या खिचते हैं जो यह मनुष्य कीच के दिखाएगा जानवरों से बत्तर सोच के वेखती हैं और हम इनको अपनी संगत में पाल के ट्रेनिंग में इनी लोगों के अब्जेक्शन की रिप्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं कि साब ऐसा मेरी टूच में कई पाइप के मेंड़क हैं मैं कई पाइप के मेंड़कों का जवाब आप से चाहता हूं तो मेरा जवाब आख थू I don't want to deal with the psychology of those people or those folks who are living their life into a pipe मैं अपनी ट्रेनिंग को अपनी एनर्जी को अपनी बुद्धी को उन लोगों तक नहीं लेकर चाहता हूं जो पाइप की जिंददी जीएए मैं उनको एगनोर करके उन लोगों के साथ आगए बढ़ना चाहता हूं जो कम से कम मैंडग हैं तो कुई को तो हैं, Pipe के मैंडगों को जवाब देने के लिए मेरे पास एक ही जवाब है, मेरे पास कोई जवाब नहीग है मेरे पास जब दुनिया में बेहतरी हैं बेहतरीं शक्स हैं अच्छे इंसान एच्छे लोग हैं जो मेहनत करना चाहते हैं जो पॉजिटिव है जो सीखना चाहते हैं उन सब को छोड़के मैं पाइप के मिंड़कों के पीछे पढ़ाँ ऐसा मेरी बुद्धी विरान थोड़ीना हो गई है मेरे को कोई 10,000 साल की जिंदगी थोड़ीना दिये परमातमाने मुझे कोई अपना चेला बना के थोड़ीना भेजा कि तू जा और जगत सुदार कर मुझे थोटी सी नेट्वोकिंग करनी है थोड़ा सा पैसा बनाना उसके के लिए पाइप के मेंड़क ही बच गए है क्या डिखल करने के लिए सारे के सारे वह मेरे हिस्से हैं कि मैं उनकी सोच खुली करूं अरे इनौर कर दूँगा यार एक बार बात करूंगा समझ आएगी तो ठीक है समझ आ गई तो पाइप के बार खीचिलेंगे नहीं समझ आ आते हैं एक इन लोगों का और कोमन डायलोग है और यहां पर मैं अच्छा एकस्वास कर ले मैं तो नहीं मानता बहुत बढ़िया बात है देखिए अनपड़ आदमी की जिसको कोई नोलेज नहीं है उसकी निशानी क्या होती है हम कैसे मान लें मैंने एक आदमी को जाके इन्फोर्मेशन दिया कि सर सुबह हो गई है यह आदमी पढ़ा लिखा है इस आदमी के पल्ले नोलेज है यह मेरे से क्या कोशन करेगा कि सुबह हो गई सुबह हो गई सुबह हो गई इस वैकती ने पूछा कि सुबह हो गई मैं कैसे मालनों सूरज आ गया है से रोशनी तो ट्यूब लाइट से भी ओजाती है रोशनी तो हो सकता है इस साइड में किसी ने लेजर लैट जला दियो तुझे से पता वह चीज सूरज ही है मैं बोलूगा सर सुभे सुभे सूरज की रोशनी में और फ्लेड लाइट की रोशनी में कोई तो फरक होता है आज कल ऐसी ऐसी फ्लेड लाइट आ गई हैं सूरज को फेल कर देती हैं सूरज की रोशनी तो कुछ रोशनी लगती नहीं chills flight को चला तो तिन में तो तुम्हारे को सूरज ना या जानता हूं मैं पिछह चाइना गया ता मासी फ्लेट लाइट थी कि वहां तो चालना में सूरज दिखता ही नहीं बलकी फ्लेट लाइट साथ ही होती है वहां तो वो सूरत गहते हैं लाज़ने गुजर गेन था եोड़ी घर्म भी वो गया तो गरम होने से क्या होता है अब इस आदम recovering समझी यह जा आता कि कि श Inter Waarom मान लो अगले आदमी को देखो कितनी बारीक नोलेज थी जब मैंने का सुबह हो गई तो उसे पहले से ही पता था कि वो कैसे मानेगा उसने का सूरज निकल गया है तो मैंने का सूरज निकल गया है वो बस उतने में मान गया क्योंकि उसे पता है सूरेज निकल जाना सुबह की निशानी है उसे इंफोमेशन थी उसे नोलेज थी इसको देलेगी नोलेज थी नहीं अच्छली यह जब बोलते हैं आदमी मैं कैसे माननू तो बता रहता है मेरे अकल वकल तो है नहीं अगर तु इसके आगए टेक्नि निकल अकल है लेकिन मेरे जैसों से डील करने की अकल है तो यह जो लोग होते हैं यह नेगिटिविटी सी तरीके से फिलाते है आज में एक एक्जम्पल कर रहा था कि इसका सोलिशन भी बताऊँगा जब सीता मैया को श्री राम ने छुड़वा लिया और वो आये तो श्री राम ने कहा कि आपको परिक्षा देनी पड़ेगी ताकि लोगों को यकीन हो जाए तो सीता जी ने यह नहीं कहा यह लोग क्या कहते हैं तो राम जी ने कहा जी कि आप पवित्र हैं तो यह प्रजाति पता कैसी है सीता मैया ने सामने से कहां कि आप बताईए क्या परिक्षा चाहिए तो उन्होंने कहा जी हम थर्ड़ पार्टी ओडिट करेंगे अगनी देव जी आप अगनी परिक्षा दीजिए अगर अगनी में से आप सहरी वापसी जाती है और बसम नहीं होते तो हम आपकी पवित्तरता का एकीन कर लेंगे लेकिन अगर वहीं पे सीता मया ने पूछ लिया होता जवाब दे दिया होता उन्होंने बोल दिया कि बताइए प्रभू क्या परिक्षा देनी है जो परिक्षा बोलेंगे मैं दे दूँगी अगर व तुन अगनी परिक्षा को छोड कुस και हो नहीं तो लिए को इस आदम को कोई परिक्षा दे लिजिए इसे नहीं माननी कुद आग नहीं यह मंबति के हाथ नहीं रख सकता लेकिन दूसरा आदमी अगनी परिक्षा में से गुजर जा ये फिर भी वह हम नहीं मानता अगनी में तो कुछ नहीं होता वो तो सीता महिया ने सामने से पूछ लिया कि आप बताईए प्रभू आप कैसे माननों कि मैं वह ओडिट दे देती हूं वह परि कि वानर जैसे जामवन जैसे पॉजिटिव आदमी खड़े थे उन्होंने कहा कि प्रभू मानन की जुरती नहीं है परिक्षा की जुरती नहीं है आप व्यक्ति का किरदार देखिए करेक्टर देखिए आप इतने पुराने समय से जानते हैं आपको लगता है कि सीता महिया क अगनी परिक्षा की जरुता है आपको आपको तो किसी सेकिन चीज़ की ज़़ूता देखिए अपको टेक्निकल सारी इंफॉरमेशन अवैलेबल है उतना बहोत है माँ खुद मुह से बोल रही है है आप क्यो अगनी परिक्षा के लिए जान रहे हैं लेकिन चलो जी अगनी शरी राम के राज्ए में एक वेक्ती होता था श्याद कुमार था उसकुमार को तब भी तसली नहीं उसके बाद भी कए रहा है पुझत्र है मैं तो Νंहीं मानता अगनी परक्षाओ के बाद गे सीता पवित्द्र है औरे भाई तिरह को कोई नहीं मना सकता श्री राम ऑप्ट कमार को नहीं मना पाये थे कि पवीत्तर हैं यो हम यहाँ अपने ट्रेनर से को आपने ट्रेनर से पूच हो था है तो वह अगनी परिक्षा के बाद नहीं नहीं तぇ नहीं आज भी हनुमान जी कि जमन्ँवंट के विंशत है जो लोग यह बोलते हैं आदमी का चरितर देख लिए किर्दार देख लिए नहीं जानने को है बाकी जो यह आदमी बोल रहा हुआ ठीक ही बोल रहा हुआ लेकिन कुछ द awfully हैं वह आज मुदूबी पहुस दहुनु भी के व तो अपने आप नहीं ले सकते हैं इनको बोलो कि हमारे पास certificate है वो तो पड़े फिरते हैं इनी से पूछ लो भाई तू कैसे मानेगा तू बता दे तेरे पास कुछ knowledge है कि कैसे और गेनिक का पता लगता तो यह जवाब देगा अगर यह कुछ थोड़ा द्माग से पूरा पैदल हुआ कि मा पताओं और गेनिक कुछ होता ही है इस आदमी का आपको मन करेगा कि मैं खून कर दू लेकिन वो भी समयधान के किलाफ है नेटॉकिंग के खिलाफ है तो इसको मन ही मन मन माफ कर दो अपने आपको मन ही मन दो थप पड़ मारो कि ऐसे लोग आपके सरकल में थे और फिर खुद को भी माफ कर दो और वहां से प्रभू शिनाम का नाम लेगे कि हे प्रभू में माफ कर दे और उटके आ जाओ यह उसी टाइम वह मान सकता दबाइक दी होती तो शायद आज यह लोग ना होते लेकिन अब यह हैं तो इन लोगों को इस तरीके से ये इन लोगों की एक और पहचान है मैं कैसे मान लूँ मैं तो नहीं मानता मैं तो यह हूँ इनको मैं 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 को इनको बखरे बने रहने तो यह इद पर काम आएंगे लोगों के आपके किसी काम के नहीं है बखरों का भविश्य इद चोटी सी परेशान नहीं बता दो तो उसको इतना बड़ा बताएंगे कि भाई इनको बोल दो कि गल्फेंट छोड़के भाग गई लड़किया दो होती ही बेवफा हैं लड़किया आई किसी की सखा हुई नहीं मैं बता रहा हूं तरे को गाड़ी बस पता नहीं वो तीन रेल बिलगाड़ी बस और लड़किये पीछे कभी मत भागो एक जाएगी दूसरे इतना ग्यान बाढ़ते हैं कि बाद में इनको बोल दो कि हैर मैं दारू बहुत पीता था चर्सी था तो लड़की ना इस चीज से चड़ती थी कि वह अच्छे घर की थी तो उसे एक चर्सी और दारू बाज लड़के से नहीं रखनी थी तो उनको एक पर जटका लगे अगा और फिर बैक विद लोजिक तो क्या हो गया दारू तो सारी दुनिया पीती है आदी दुनिया चर्सी है शिवजी के भक्त गांजा पीते हैं मैं तो कह रहा हूं महा शिवरातरी भांग पी जा वो बोलते चर्सी तो शराब छोड़ते गर वो लड़की चाहिए सला दीनी कुछ करा नहीं उस प्रॉब्लम को ग्लोरिफाई कर दिया समाधान कुछ देना नहीं सॉलूशन पे कुछ बात नहीं प्रॉब्लम को लंबा खीच दो और इनको अगर कोई सॉलूशन की बात कर ल इसले नेटर्किंग कर लिए अभे ये क्या कर लिया ये कहां फस गया तू ऐसी चिगा फस गया मैंने वहुत से लोगों को फसते देखा है भाई तू यह नहीं करना था यहां तो सब लोग बरबाद होते हैं मैंने आज तक किसी को कामियाब नहीं देखा भाई तूने आज कि इस फिल्ड में किसी को नहीं, तुने कहीं पर भी कोई कामयाब नहीं देखा है, तेरी सोच कामयाब लोगों तक पहुची नहीं पाती है, कामयाब लोग तेरे को संगत में ही नहीं बैठाते हैं, तु कामयाब देखेगा ही कहां से, तेरी जैसे सोच इतनी बद्भू मारती की है कि कामयाब आदमी तेरे उपर डियोड्रेंट छोड़ कही और वहाँ सचत कुछ उठके चला जाता है तू कहां से कमयाब आदमी देखे गा तुन्हें काम्याब दो कभी नहीं देखने जिन्दगी में इस फिल्ड में नहीं किसी फिल्ड में नहीं देखने क्योंकि तेरा चरितर ही अशा है तेरे में सब बधबूई त forensic ऐसомूज़ेगा एक कोरोना पेशेंट से दूसरे कोरोना पेशेंट में नहीं जाता Corona Corona को एक पेशंट चाहिए और एक healthy वैक्टी चाहिए unhealthy Corona संकरमित वैक्ती से healthy वैक्ती में Corona संकर्मन होता है negative से negative में नहीं होता Corona Sunkirmid to Corona संकरमित Corona virus नहीं होता है तो negative से positive के effect होने के शब्रुवने negative में से negative बदबू आती ही नहीं है बदबू आएगी positive के और इतनी बदबू आएगी कि 6-6 लग जाएंगी तो कामियाब आदमियों को negative आदमियों से बदबू आती है इसलिए उनके circle में कभी भी कामियाब आदमी नहीं मिलता और यह आदमी एक रोनर होते हैं पहले तो हमारे साथ उठता बैठता था जब कामिय की सायब हो गया तो में चोड़ दिया अंपे तुम ऐसे क्या थे एक खूंद सोचो कि एक वैक्तिने कामियाब होते ही पहले कुछ छोड़ा नहीं छोड़ा तुम्हारे को चोड़ा एससा उसे कौन सी आपको इस रायकिन मैं ना पाई कि तुम कामियाब आदमी के किसी काम न आदमी को कामियाब होते यह कैसे पता लगा कि अगर मुझे अपनी कामियाब भी बचा के रखनी है तो सबसे पहले इन गथो को लात मारो इन लोगों ने कहीं पर भी कामियाब आदमी नहीं देखें यह हर जगह बुराईयों के एक्जमपल इखटे करके एक एक एंसाइकलोपीडिया बनाके उसकी किताब लगके दूसरों को डी मोटिवेट करते फिरते हैं इनसे बोल दो कि मैंने प्रोपर्टी डीलिंग का काम चालू कर लिया प्रोपर्टी कहां कर ली चैसाल से तो मोधी सर परसेंट्न होते हैं और तेरी संगत में मैं हूं भाई है गरण्टी एस्टानलमे मैं है तो एक-दो में वहता तो मेंतरी संगत में क्या करता है यह त एक-थाममां बना ही नहीं सब कामियाब होते हूं लेकिन देख मैं इंतजार कर रहा हूं ऐसे किसी काम का जिसमें सब कामियाब होते हूं तो तो इसको भी छोड़ दे और उसको भी छोड़ दे तो ऐसे किसी काम के इंतजार में मेरे साथ बैड जहां सब कामियाब होते हूं फिर हम उसमें जाके काम करेंगे यार क्योंकि मेरी सोच ही यह है कि मैं उस काम में कामियाब नहीं हो सकता जिसमें एक दो तो इसलिए मुझे कैसे प्लेटफॉर्म का इंतजार है जहां सब कामियाब होते हूं वहां भी मेरा एक परसिंट कि यह काम मुझे और देख कम पार सकता हूं लेकिं तुम उस्पक्राइश करत दो तो मैं कुँगा यहर हो मेरे को नहीं पता तरी ले कौन सा गा मैं तु नोकरी कर ले जाए जाके बट इस काइंड ओप पीपल आर एफेक्टिंग आवर लाइफ बैडली और कभी नेगटिव आदमी से बात कर ले ना जो मैंने एपिसोड दो रहा है इसके अलाव आप कुछ सुननी पाऊंगे उनके मुह से दियार नेगटिव तोवर्ड़ से इच और फिर्धिंग इन दिस वर्ल्ड और हम इन लोगों को अपनी संगत बनाके बैठे हॊँए हम इन लोगों की दुर्शंगति पाल के बैठे हुए तो हम कामियाब कहां से ऊंगे हम कभी कामे नहीं हो सकते नुसरी बात थी पीपल आर डिपेंडन्ट ओन अदर्स यह अपने काम में किसी ना किसी के लिए या कमपनी के प्लाइन पे dependent रहेंगे या कमपनी के प्रोफाइल पे डिपेंडेंडend रहेंगे या कभी भी खुद कलम पकड़कर खुद beim पकड़कर कभी ik mimic लेंगे कि एक तुने मेरी जन्दिया ठेका थोड़ी प्रτικ तक लिए गावíst और तक चलाएगा मैं खुद अपना काम करनुगा नहीं पर यह डिपेंड्डेंट रहेंगा किसीना किसी ना किसी का खुम पीना ही है इन्होंने कहीं ना कहीं किसी ना किसीं एंगल से अपनी या समर्था जाहिर करनी है कि मेरे से यह नहीं हो का मैं यह अच्छा नहीं कर पाता मैं यह बढ़िया नहीं कर पाता हूं यह तू कर दे टीम बनानी पड़ती है कि कोई हमसे ये वाला काम हमसे बहतर कर सकता है लेकिन जो काम सबको करना ही है उस काम को भी हम खुद करने को तयार नहीं है एक positive आदमी independent होता है एक negative आदमी dependent होता है negative आदमी की पहली निशानिय वो dependency रखेगा हम अपनी dependency को प्राकर्तिक dependency को खतम नहीं कर सकते हैं लेकिन जो खतम कर सकते हैं उसको खतम कर देना चाहिए लेकिन negative आदमी उसको भी खतम नहीं करेगा उसको भी पाल कर रखेगा कि जो मुझे एक चीज़ के लिए dependent रह नहीं है तो मैं क्यों ना so के लिए रहू वो एक भी चीज़ से इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे तो कहां के ला रहा हूं मेरे पैसे से खाना और चोईस अपनी दे रहा है कि डोमिनोस पीजा खाना है यह नेगड़िव आदमी के पहली पहचाना आ जाती है तो इस पीपल आर डिपेंडेंट ओन अधर पीपल सो थो देम अवे फ्रॉम यूर लाइफ अगली चीज क्या है कि ये जितने भी लोग हैं ये सब ना टौक और इंटे होते हैं किसी मुद्धे पे चर्चा करा लो बहस करा लो डिसकेशन तो करेंगे नी तर्प तो देंगे नी लेकिन एक मुद्धे पे सारी दुनिया को लपेटने के लिए पूरी दुनिया को अकेले लपेट लें और उस मुद्धे पे चिलाने के लिए चीखने के लिए इनके पास जिन्दगे में परियाप समय हैं ना तो उठेंगे और ना उठने देंगे एक्शन नहीं करेंगे उस मुद्धे पे ये वो आदमी हैं जो पचास साल गवर्मेंट की बुराई कर लेंगे ले लेकिन ये ख़ुद एक अमीरं नीष न ही बने के चो गरीबों की मदद करने खाए कि देख ऐसे अमीरों को गरीबों की मदद करनी चाहिए लेकिन ये डाइनासोर के काल से लेके आज तक खुद अमीर नी बने और खुद मदद करके नहीं दिखाई कि ऐसे अमीरों को गरीबों की मदद करनी चाहिए भाशन दिलवा लो करके नहीं दिखाएंगे इस पीपल आट टॉक औरिंटेड नौट एक्षिन औरिंटेड ये फेस्बुक के योद्धा हैं ये पार्क में डिस्ट्रिक्ट पार्क के योद्धा हैं बैंक्चेस बेटके बड़ी बड़ी महावारत रचेंगे कुछ नहीं करेंगे ये लोग बोलते हैं कि मेरे को कोई एक बार ठग लेना तो मैं ये कर दूँ एक बार मेरे को कोई बेकू बना के देखे अरे आप वो पर जाती है जिसको हर पांच साल बेकू बनाया जाता है आप ही के सेलेक्शन के नेता आई हुए नेता उसे अब दुक्य होते हो उसके बाद भी करोडों लोग पार्टिसिपेट करते हैं एक ही एक्षिन को बार-बार किया जाता है अगर लोग इस चीज से रुकने लग गए जिन्दगी इस चीज से धमने लग जाए ना कि लोगों को जहां दोखा मिलता वो काम नहीं करना चाहिए तो मैं एक चीज बताता हूँ आज आपको सबसे बड़ा दोखा इस संसार में किसी चीज में हुआ है ना तो वो हुआ आपके घर में अगर आपने ठेकेदार को घर बनाने के लिए दे दिया था तो आप जानते हैं कि उसने आपके घर में कमी छोड़ी है कमिशन खा गया और कच्छा समान लगाया और अगर आपने खुद घर सामने खड़े होके बनाया था तो आप तब भी जानते हैं कि आपका घर उतना बढ़िया नहीं बना क्योंकि अगर मजदूर ढंक से होते आप घ्णी पर भी दुखी रहते हैं और ठेके भी दुखी रहते हैं हर घर के मकान बनाने में हमारे साथ फ्रोड हुआ दोस्तों तो हर घर अगर ठगा गया तो इसका मतलब घर नीं बनाने चाहिए अगर नोएड़ा में इतने फ्लैट्स में दोखा धड़ी होगे इसका मतलब आप हमने कभी फ्लैट ही नहीं करीतना है एक रास्ते से नहीं बढ़ला जाताए उसी रास्ते पर चलके काम्याब पारी तो क्यों कर रहा है अब बार बार तो आपको सरकार बनाने में भी कामियाभी नी मिल पारी फिर क्यों बना रहे हो बार बार आपको नोकरी में कामियाभी नी मिल रही फिर जैनरेशन की जैनरेशन क्यों जो कर रहे हो बार बार तो आपको घर बनाने में हर मہینे की income से जो आपको चाहिए थी तो बार बार हर बार income वही नोखरी करने के लिए दोबारे क्यों आते हो एक बार accountant बनके या एक बार logistics में आके या एक बार teacher बनके या एक बार बिजली के दफ्तर में लगके आपको वो हासिल तो नहीं हुआ जो आपको हासिल करना था एक महीने काम के उस एक महीने में आउट पुट है या आपको समझा आगया कि मिरी यह उकात है मिरी यह सेलरी इसमें वो मजा तो नहीं आए जिसको लेने के लिए मैं आया था तो क्यों बार-बार हर महीने वही नोकरी करने के लिए उसी जगह लोटके जाते हैं क्योंकि करना है जीवन का साशोत नियम है जब तक कामियाब नहीं हो जाते हैं वही काम बार-बार करना पड़ेगा तो बार-बार करेंगे ये जीवन का साशोत नियम है लेकिन नेगेटिव आदमी हमारे को यहां से भठकाते हैं जैसे को खुद उसी आदर्श को फोलो करते हैं जिस आदर्श की बात कर रहे हैं तो नेगेटिव आदमीओं को जीवन से हटाना पड़ेगा तभी यह जो एक मोटिवेशन आपने हासिल गरी है यह लंबे टाइम तक टिक पाएगी अधर्वाइस यह मोटिवेशन लंबे टाइम तक नहीं टिक पाएगी कुछ इसमें और चीजें हैं कुछ फिलोसफी और हैं कि अगर आप जानना चाहते हैं कि एक काम तो हो गया नेगेटिव लोगों को इडेन्टिफाई करना और इने लिस्ट से हटा देना उनकी ना सुनना एक काम और है जो हम क्या खुद से कर सकते हैं कि हमारी मोटिवेशन ना जाए इस टोपिक को ध्यान से समझेगा कि अगर एक बार आपको पॉजिटिविटी आ गए या मोटिवेशन आ गया या जैसे राजी वर्मा जी बोल ले थे कि मेरा पैशन लूजना हो तो सर्व यहां पर टोपिक में बात कर रहा हूं हमें सब चार डी लेके आने हैं जिन्दगी में हमें चार डी बहुत मदद मिलेंगे हमारी मोटिवेशन को लंबे टाइम मिंटेन करने के लिए शाद पूरी जिन्दगी मिंटेन करने के लिए पहली चीज जिस काम को करने का निरने ले लिया बिजनसमें बने का निरने ले लिया बिजनस में नेटर्क मारकेटिंग को चुन लिया नेटर्क मारकेटिंग में दार इजुना इनको अपने चुन लिया सेलेक्ट कर रहे एक चीज़ का निरना हो गया जिस चीज़ का आप निरने ले ले लेते हैं जिस चीज़ को आपने एक बार मान लिया कि मैंने करना है उस चीज़ को डिकलेर करिए चार डी बताऊंगा आपको इस चीज़ को डिकलेर करिए declaration कैसे हो सकती है जैसे संभव हो सकती है वैसे करिए सबसे पहले अपने परिवार में declare करिए कि मैंने अपने mother को, father को, भाई को, wife को declare कर दिया कि see I have thought a lot मैंने कुछ चीजे समझी हैं और उन्हें जब declare करें तो तरक के साथ करें, motivation के साथ ना करें कि सुना, मैं तुम्हारे का बता रहा हूँ, मैंने काम चाल कर दिया उसमेंने अपचास राख रुपे कमा के दिखा दो यह मुरखता पूरन declaration नहीं बलकि समझदारी वाली declaration करिए कि मैंने यह सोचा और यह देखा और मेरे को सक्सेस और इधर डेथ जब तक मृत्यू नहीं आ जाती है, मैं कामियाब नहीं हो जाता तब तक मैं इस काम को करने का निर्ने ले रहा हूँ इधर पार्ट टाइम, फुल टाइम या कैसे भी मैं एक डिसीजन ले रहा हूँ कि मैं यह चीज करने वाला हूँ फर्स्ट, डिक्लेयरिट जब डिक्लेरेशन करते हैं तो उस डिक्लेरेशन की निशानिया छोड़िए मान लीजेगी आपने डिक्लेर कर दियो और दरी जुनाइन करना है तो अपनी डाइरी में अपने सपने लिखके रखिए उन्हें कहीं लिखके चिपका दीजिए ताकि वो दिखते रहे और कोई वेक्ती पूछे कि ये क्या है तो आप वहाँ दोबारा डिक्लेयर कर सके कि भाई मैंने बड़ा सोच समझ के काम चालू करा था उस काम में मेरे ये कुछ ड्रीम्स है जो मैं चाहता हूँ कि पूरे हो जाए या जिस ड्रीम्स के लिए मैं महनत कर रहा हूँ तो ये मेरे यार वो सपने हैं जो मैं जीना चाहता हूँ जिस चीज के लिए मैं दिननात तोड़ता हूँ यह तब है तब देखियो तू यह बेवकुफ़ी और बेहुदगी की बाते मत करिये तेल देम सिंसरली डिकलेर देम सीरियसली कि दीज और फ्योफ माई ड्रीम्स वट आई विश तू हैड यह मेरी इच्छाए हैं जो मेरा मन करता है कि मेरे पास भी हो इसलिए ना यार मैंने क सब कुछ ठीक रहा तो मैं इश्वर से दुआ करूँगा उस परमातमा ने मेरा साथ दिया मेरी मेरे दोस्तों ने मेरा साथ दिया तो मैं भी कभी यह कर पाऊँगा वो सपने मेने टांग रखें कुछ डेडलाइन्स डेकलेर कर रखी हैं ताकि मैं उनको दिमांग में रखक मेहनत कर सकूँ, ऐसा declaration करिए, सुन्दर सच्चा, अच्छा विनम्र declaration, अकड में भरा हुआ, गंदा, अतियुत्सा वाले declaration ही, अच्छा, सुन्दर विनम्र declaration, जिसमें लगे कि इस आदमी में इंसान ही है, ये बड़े दिल की गहराईयों सो, और सच्चे दिल से बात कर रहा है, जूटी motivation के साहरे नहीं, आप bag लीजिए, जिस पर company का logo हो, आप material रखे, branding material रखे, जिस पर कहीं logo हो, कुछ भी चीज़ों, coasters हो गए घर के अंदर, या कोशिश करिए कि जहां जहां branding आ सकती हो, रखे ताकि हम multiple जगे से चीज़ को declare करेगी, yes, I am into this, ताकि लोग आपसे पूछे कि ये क्या है, क्या कर रहे हो, तो आप declare कर सको, network marketing में lead आती है declaration से, जहां जहां जाके आप declare करेंगे, तो वहां से lead आएगी, business कैसे चलता है, detol अपनी packaging करता, उसके बाद जाके declare करता है, कि detol ने एक साबून निकाला है, एक hand wash निकालना है, electronic media पर declare करेगा, newspaper में declare करेगा, दुकानों के बाद पोस्टर लगा करेगा, उनके board पर declaration करेगा, इसको advertise में नहीं बोलते हैं, इसको declaration बोलते हैं, वो हर जगे चाहके declare कर देता है, कि हमारा एक साबूना है, हमारा एक साबूना है, this is declaration of their liquid hand wash, कि I am doing this, I am doing this, detol is producing liquid wash, detol is producing liquid wash, वो सारी जगे चाहके उस चीज़ को declare करते हैं, तो declaration से result आते हैं, तो first declare it to the most of the people and most, and most of the people, facebook पे डाल दीजिए, कोई ऐसी photo लीजिए, जिसना आपके पीछे logo आ रहा हो, energy nine का रहा हो, दामोलिक का रहा हो, किसी चीज़ का रहा हो, जिससे आपके declaration साबित होती हो, टीशेट्स पहें सकते हैं हम declaration के, तो ऐसे declaration के stuff लीजिए, अगर company के पास नहीं, print venue से मंगवा लीजिए, लेकिन जितने माध्यम से, pencil से, diary से, जिस चीज़ से declaration जितनी ज़्यादा कर सकते हैं, उतना ज़्यादा declaration होना चाहिए, इसी process में declaration की process में आता magic corner, जिसकी मैं अभी बात करूँगा, घर में dining table पे, या kitchen में दामोलिक के मसाले, या M9F9 के jar जो होते हों, नहीं होगा, तब तक business नहीं बढ़ेगा, तो first चीज़ है motivation बनाने के लिए, declare a lot, क्योंकि जितना ज़्यादा declare करेंगे, उतने लोगों के सामने आप expose हो जाएंगे, तो उन लोगों का pressure भी बन जाएगा, कि आप अपनी motivation में, अपनी जिन्दगी में इसलिए भी हिम्मत नहीं आ रहेंगे, क्यार मैं इतने लोगों तक बोल चुका हूँ, कि मैं एक काम कर रहा हूँ, छोडूँ गा तो उन वो लोग क्या सोचेंगे, तो इसलिए declaration का एक महत्व ये भी है, तो जितना ज़्यादा हो सकते हैं, वो declaration करिए, दूसरी चीज़, do it as a job, not as a trial, declare कर दिया, तो dedicatedly करिए, dedicatedly का क्या मतलब होता है, कि मुझे ये काम करना है, इस काम को करने के लिए, जो भी लगेगा मैं करूँगा, काम्याब होने के लिए, I will do what it takes, की और काम्याब लोगों की vocabulary में एक अंतर है, काम्याब व्यक्ति क्या करते हैं, I will do this whatever it takes, जो भी ये लेगा मैं वो करूँगा, लेकिन मुझे ये करना है, ना काम्याब आदमी क्या करेगा, I will try to do this and I will do my best, मैं अपना best करूँगा, चाहिए काम हो या ना हो, लेकिन काम्याब आदमी क्या करेगा, मुझे काम्याब होना और मैं वो करूँगा, जो कुछ भी इसको करने के लिए जरूरी होगा, मैं वो सब करूँगा, जो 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 इसको करने के लिए जरूरी है, मुझे वो लिस्ट डाउन करके दीजे, मैं वो सब काम करूँगा, उस लेकिन मुझे ये करना, मुझे अपना बेस्ट नहीं करना, मुझे ये करना है, मेरा बेस्ट हो सकता है, कम भी रह जाए, लेकिन अगर ये करके ही कामियाभी मिलती है, तो मुझे ये करना है, हो सकता है पर कमयाभी ना मिलती हो लेकिन मुझे यह करके कमयाभी मिलती हो तो मैं कर लूँगा फोर एन एक्जेम्पल हां मैं क्रिकेटर और मैं बोलता हूं कि मुझे और मैं जो मेरा बैस्ट होगा वो कोशिच करोंगा कि मैं ज्यादा से ज़्यादा रन बनाओ लेकिन एक आदमी क्या बात करेगा कि मेरे को मैच को चितवाने के लिए क्या करना है तो वह बोलेंगे यार अगर तू यहां जाकर svant और तो कि हमारे को जीत सैंचूरी मारने से मिलती है तो मेरा फोकस संचừa यह लेकिन वही पर दूसरा बेस्टमarenth क्या बैका यह टो नहीं बटरक्ता बाई मैं सैंचूरी मार हूँ आनिमादाई निम्स बाइफ है कि I I will do my best मतलब आउट फोकस हो सेंचुरी मतलब फोकस में हो सेंचुरी लगे ना लेकिन कम से कम आपकी नियत सेंचुरी मारने की तो तो जब यह काम करना है तो डूइट ऐस जॉब लिस्ट बनानी है तो इसलिए बनानी है क्योंकि मेरा काम है I need to do it because this is what it takes डाइरी बनानी है क्योंकि कामियाभी को चाहिए मुझे अपना बैस्त नहीं करना अपना बैस्तों में सोस्तों में दिमाग से करनूँगा बट डाइरी बनानी है because success needs it सबको प्लान देना है क्योंकि success needs it तो discipline होना जरूरी है dedication होना जरूरी है जब तक यह dedication नहीं होगी तब तक काम नहीं चलेगा तो यह dedication और determination होना जरूरी है do it as a job क्योंकि अब तक इतनी trainings के बाद आपको motivation आ चुका है अब खोना नहीं है तो उसके लिए साधन क्या है negative लोगों को उटाओ negative लोगों से infected रहो declare करो discipline में आ जाईए declare करके बाद discipline में आ जाईए dedication के साथ उतरिये कि यह job है list बनाना मेरा काम है इसलिए कर रहा हूं declare करना मेरा काम है इसलिए कर रहा हूं 200 लोगों तक बात करना मेरा काम है इसलिए कर रहा हूं इसके बीच में calculation करने मत बैठिये बार बार वो अब सबसे important की बात करूँगा devotion, devotion to an applying, अब यह मुद्धा थोड़ा सा controversial होगा, लेकिन जो लोग अपना जुनूनिक होना चाहते हैं, कामियाब होना चाहते हैं, तो मैं कुछ examples दूँगा, मैं विद्रो करने की बात नहीं करूँगा, लेकिन अगर आपकी किस्मत में, आप कऌर्णर से पहले last topic है, इसके बाद तो सुर्ब मेरेको दो बात और ही करनी होंगी टेक्निकल, सबसे बड़ी बात है कामियाबी के लिए devotion, अब कामियाबी के लिए devote किसको किया जाए, सबसे बड़ा chapter आएगा जाता है, कामियाबी के लिए devote किसको किया जाता है, अपने किस आदमी को devote करूँगा जो मेरी बिजनस में कामियाभी के लिए काम कर रहा अगर मुझे नेट अक मार्केटिंग में किसी को devote करना है समर्पन करना है कि किसी का आख बंद करके माननी है तो किसी ऐसे वेक्टि को किया जाएगा जो उस चीज से रिलेटेड हो लेकिन हम लोग devote किसको करते हैं हम devote उसको करते हैं जिससे हम दबते हनी जिजिजिदगी में छोटा सा एक्जेंप्ल देता हूं रामायन से ही एक्जेंप्ल निकाल रह masculinity समझा कि एक मेंटर की एक अपलाइण की सची apply की हमारी जिंदगी में एहमियत क्या जरूरत क्या और उसके बिनाम क्यों नहीं कर सकते जब तक हम अपरी एक applying को एक mentor को devote नहीं करेंगे तब तक हम network marketing में कहीं पर भी किसी भी फिल्ड में काम्याब नहीं हो सकते जब तक कि उस फिल्ड के काम्याब आदमी को हम डिवोट नहीं करेंगे बहुत छोटा सा एक्जमपल दे रहा हूं समझेगा इस एक्जमपल को जब राम और लक्षमन वापसी आगए अपना एजुकेशन लेके तो एक दिन दर्बार में रिसी वशिष्ट पोचे और उन्होंने कहा कि मुझे राम और लक्षमन की जरुरत है ये मुझे सोब दीजी भरे दर्बार में दश्रत ने पूछा राजा दश्रत ने पूछा कि मैं इनको क्यों सोब तो उन्होंने कहा कि प्रभू हम यग करने के कोशिश करने राजा और उसमें कुछ असुर आके कुछ बिगन डालते हैं हमारा यग हमारा हवन खराब करते हैं तो उन राक्षिसों से निबटने के लिए मुझे राजकुमारों की आवशिकता है ये सुनते ही क्योंकि कॉमल हिर्दय था मा का हिर्दय था राणी कोशला थी वो थोड़ी से द्रवित हो गई और उन्होंने बोला कि जो यह हैं ये नव्युक बड़े चोटे हैं रिशि उमार कमजोर है राजकुमार जो हैं बच्चे हैं आप एक काम करें उन्होंने दश्रत जी को बोला कि राजा आप स्वेम क्यों नहीं चले जाते आप जाके क्यों नहीं बोलते आप इनके यक की रिश्री वशिष्ट के यक की असूरों से रक्षा क्यों नहीं करते दश्यत बोले रिशिरी जी देव गुरु देव ये रानी जो है रानी कोशला ये सही कह रही है इनको कभी अभी जो है कोई वो नहीं है उमर नहीं है इनका कोई लेवल नहीं है गुरु श्रेश्ट है कोई एक्सपिरियंस है मैंने यूद लड़े हैं मैंने देवताओं की तरफ से भी असुरों के खिलाफ यूद लड़ा है तो मैं आपके साथ चलता हूँ और मैं आपको आस्वाशन देता हूँ मैं रक्षा करूँगा लेकिन वहां पर रिसी वशिष्ट ने कहा कि ये गुरू आग्या है मैं आप से मदद नहीं मांगना हूँ मुझे चाहिए तो केवल राम और लक्षमन चाहिए मुझे दर्शत नहीं चाहिए अगर आप देते हों तो दीजे नहीं देते हैं लेकिन यहां पर अब बात ये है कि गुरू आग्या हो चुकी है आप या तो राजकुमार देंगे या मैं खाली आत लोटूँगा पुरान काल की घटना मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि हम डिफ्रेंशियेट कर पाएं और क्योंकि वो गुरू आग्या थी इसलिए रामायन जानने वाले सब लोग जानते हैं कि उस यग में वहां पर राम और लक्षमन गए और वहीं से उनके बाद ही इसी वशिष्ट ने ही शाद कर पता लिए लेकिन गुरू आगया सरवतम थी अगर राम को और लक्षमन को नाम कमाना था प्रभुश्री राम को उन्हें आगे चलके इतिहास पुरुश बनना था उनको काम्या पुरुश होना था तो उनको असूरों के चैलेंजिस देखने थे और बावजूद इसके की मा के और बाप की दिली इच्छा नहीं थी लेकिन अपनी बच्चों की कामयाबी के लिए वो जानते थे कि एक गुरू ही कामयाबी दिला सकता है माबाप का हरता कमजोर होता है गुरू आगया दिला देगा इसलिए उन दोनों ने अपने बच्चे अपने जो राजकुमार वो गुरू को सोब दिये हर कमफर्ट था हर सुकसंपदा थी लेकिन उसके बावजूद भी की फ्यूचर डेवलेप्मेंट के लिए गुरू की आगया कभी थे हास में नहीं टाली गए इसलिए गुरू बनाना आवश्चक होता है आज से ज्यादा पुरानी नहीं 25 साल पहल वो ने देखा होगा कि माबाप जाके टीचर्स को यह उनके गुरू को बोलते ते कि मेरे बच्चे को कामयाभ कर देना मेरा बच्चा पढ़ता नहीं इसको पढ़ा देना वो जाके क्या बोल के आते तो बच्चे के मूझ पे उसके टीचर को कि सर या मेम uses को यहां पर कामियाब कर दो ऐसा नहीं है कि कोई मुआबाप ऐसा था कि जब उनके बच्चे को थपड़ पड़ता था या डैंडा पड़ता था ता उनका दिल दुखी नहीं होता था लेकिन तब कि माबापको एक बात पता थी कि अगर गुरू को समरपन नहीं देगा ना मेरा बच्चा तो मेरे पास वो काबलियत नहीं है कि मैं इसको यहां पर कामियाब कर दूँ लेकिन इसका गुरू इसको कामियाब कर सकता है तो अपने बच्चे के सामने ही खुद समर्पन करके आता था गुरू को और बच्चे को बोलता था कि इस परकार का समर्पन है कि अगर तेरे गुरू ने तरह बाप को बोल दिया ना एक बार तरी कंप्लेंट कर दी तो तेरा बाप मारेगा गुरू के बोलने पे लेकिन आज की तारीक में हम क्या है कि हम ही अपने बच्चों के गुरू है हम ही अपने बच्चों के मेंटर बन गए हम ही अपने बच्चों के ही खतम कर दिया आज वो समर्पन का जजबा स्टूडेंट से मिट गया आज के स्टूडेंट समर्पन ही नहीं जानते वो कामियाब कहां से होंगे वो मेंटर कहां से चुनेंगे उन्हें अकडना आता है उन्हें अपने गुरुओं की आखों में आख डालना आता है उन्हें अ पहनत करके सामराजे खड़े करें जो स्क्रेट्स तूस काई गए पिछली जनरेशन ने थोड़े से बहुत किच किया गाउं में आके शहरों में बसा दिये लेकिन आज शहर में पैदा हुआ बच्चा अपने शहर में दूसरा मकान लेने के लिए या तो ले नहीं पाता है मैं तो बार-बार कमफर्ट की तरफ खीचना चाहूंगा एक बच्चे का मन तो बार-बार खेलने को होगा क्योंकि गुरू के परती डेडिकेटेड हो गुरू यह बात बोलेगा कि बिटा भी तरह खेलने का समय नहीं अभी पढ़ ले तो तीन पीरियड के बाद तीन लेक् करता है तो बिजनस में भी तो यही होता भ spindle घर में भी होता किसी अबम जाकर बैटते हैं मूओ फिरने निकल जाओं और गुरू नहीं होगा जो रास्ते में हमारे Kurz को अचरा के अब से इस्विमित खेल औरुए divers और अप awakार मियुंस मिल्स्ट बनोई ऐसी अप्लाइण नहीं होगी जो हमारे को नकार दे मेरी कामियाब होने के लिए पांच साल मेरा जिमा लेलो मैं कुछ भी गलती करू कि मेरे गलठ बार देना और मैं आज से आपको समर्पन देता हूं कि मैं कभी आख नहीं उटाऊंगा मैं कोस्चिन नहीं करूंगा अगर आपने मुझे रात के 12 बजे बोल दीए काम करना है तो मैं सामने से यह सवाल नहीं करूंगा कि रात के 12 बजे क्यों मैं आज के बाद अपना दिमाग आपका मेरे उपड़ इस चड़ी से अपना अधिकार जाता ही और मैं उसके लिए सशक ताख नीची करके खड़ा रहूँगा गुरू द्रोही पहले सबसे बड़ा द्रोही देश्ट द्रोही से बड़ा द्रोही माना जाता था लेकिन आज गुरू ही नहीं तो गुरू द्रो ही कहां सौंगे नेटोग मार्केटिंग में भी अगर अपलाइन नहीं बनाएंगे तो नहीं कामिया भी मिलेगी एक ऐसी अपलाइन को समर्पन नहीं करेंगे जो आप से काम ले सके तो कामिया भी नहीं मिलेगी कि अगर अप्लाइन की पुराइया देखते रहेंगे तो काम्याभी नहीं मिलेगे लेकिन दिक्कत क्या है समय के साथ ये रिष्टे तालिय एक हाथ से नहीं बस दी समय के साथ ये रिष्टे धुमिल हुए हैं और ये दोनों तरफ से धुमिल हुए हैं सिश्षों ने भी धुमिल करें तो गुरुवां ने भी कोई कमी नी छोड़ी टीम ने धुमिल करें तो अपलाइनों ने भी कोई कमी नी छोड़ी आज मैंने बोल दिया अगर कोई अपलाइन को डेडिकेट करेगा तो हमारी अपलाइनों में कई ऐसे आदमी होते हैं जो जो मैं आज बताऊँगा कि किस principle पे devote तो करना है dedicate तो करना है जब तक समर्पन नहीं होगा तब तक काम नहीं चलेगा लेकिन समर्पन के लिए कुछ चीजे हैं जो देखनी है किस applying को devote करे ये प्रथम सवाल है कैसी applying को devote करे कौन है वो applying कैसे पहचानू उस applying को कि ये मिरी applying है इ कैसे खुद को safe हाथों में छोड़ू क्योंकि गुरू तो शिष्य पहचान सकता है कि ये शिष्य कामियाब है इस आदमी को मैं शिष्य बनाऊ और मैं कामियाब कर दूँगा कामियाबी के लक्षिन है लेकिन किसी सिष्य के वेपास गुरू को पहचानने के अकल नहीं होती गाल गुरू को सिष्य पहचानने होता है सिष्य गुरुन के तो कुछ पहचान है जो गुरु धारन करने से पहले क्योंते से पहले करनी पड़ेंगी पहली बात अगर आपको अपने गुरू में वह नेगिटिवर्टी के लक्षन दिखरें हैं जिसको आप गुरू मानना चाहते है कि किसी को अपलाइन में से सुखा रहेंगे अगर जो नेगटिव लोगों के लक्षन मेंने बताई था वो अगर आपके गुरू में दिख रहे हैं तो वो वेक्ति आपके अपलाइन बनने का अधिकारी नहीं है हर वो आइडी जो आपके उपर बैटा हुआ है वो आपका गुरू नहीं हो सकता अगर उसमें नेगटिविटी का कोई लक्षन दिखता है वो प्रोब्लम्स को ज़्यादा ग्लोरिफाई करता है वो सब जानता है वो सारी बाते करता जो भी मैंने लक्षन नेगटिव लोगों के बताए तो दोबारा सुन लीजेगा वीडियो में अगर एक भी लक्षन आपकी अप्लाइन में है वो आपका गुरू बनने का अधिकारी नहीं है ऐसे किसी वैक्ति को आप डेडिकेट कर देंगे तो अपना नुकसान करवा बैठेंगे फायदा कुछ नहीं करेंगे ये वैक्ति आपके डिवोशन के बिलकुल भी अधिकारी नहीं है पहली बात और ये आपने ये नहीं देखना कि मेरे साथ तो नहीं है ये देखे कि ये आदमी उन नेगिटिविटी को किसी और के साथ कर रहा है अगर ये आदमी किसी के साथ करता है तो कल आपके साथ भी करेगा अगर ये आदमी प्रोब्लम्स को ग्लोरिफाई करत ये स्टाफ पर जैडिव करता है ये किसी सेर्विस के लिए आगर यह कहीं पर ने लिए डिखाता है तो है तो यह सबी के लिए नेगिटिव है तो यह आपका गुरू बनने का लाइक नहीं है इसको गुरूधारन मत करिये इस आदम को लिए मत करिए second चीज़, अगर कोई आदमी किसी का भी financial exhaustment करता है यानि किसी भी वेक्ति की किसी के भी पैसे पे पुरी नजर है चाहे वो 1000 रुपे पे है, 2000 रुपे पे है कोई किसी से पैसा लेके कोई भी भाना बना के लोटा नहीं रहा है या कोई किसी का पैसा लेके खा गया या किसी से पैसा लेका आगया, closing नहीं कर रहा या किसी की joining का पैसा अपने घर के खर्चों में यूज कर लिया अगर किसी भी वेक्ति में financial exhaust करने की या आपके पैसे पे खाता रहता है या आपका देख लिए कि अपके पास पैसा बहुत है अपनी टीम में देख लिए किसके अपास पैसा बहुत है तो उसी के पैसे पे जिन्दा है उसकी गाड़ी का दोहन कर रहा है या उसके पैसे का दोहन कर रहा है ऐसा कोई वेक्ति कभी भी जीवन में किसी भी लेवल पे आपका गुरू नहीं हो सकता है और सेम यही प्रिंसिपल आपके टीम पे भी लागू होते है आपको अच्छा गुरू चुरना है तो आपको अच्छी टीम भी चुरनी है अगर कोई टीम फाइनिशल एक्जोस्ट करती है नेगेटिव है तो वह आपकी टीम में बने रहने के लायक नहीं है अगर आपके पास दस लोग़र वह इसी टीम है कि हमेशा घर चाहे पिना भी हो तो वह देखते हैं कि पा Avatar पाइंग पैसे निकाल दे पानी की बोतल के लिड़ंह निए तो अपैसे दे दे ये गुरूकुल चलने वाला नहीं है, इनके लिए दोनों का बैलेंस मैना ज़रूरी है, तो फाइनेशल एक्जोस्मेंट होना ही नहीं चाहिए, इसके बजाए कॉंट्री होनी चाहिए, अगर दस लोग हैं और पानी की बोतल है नहीं है, तो दो दो रुपे मिला लीजिए, चाहे पीना है तो सब अपनी अपनी चाहे का दे दीजिए, कभी कबार कोई अन्नता बात हो जाती है, हो सकता है, सब लोगों ने चाहे अपनी अपनी ले ली, अप्लाइंग बिसकेट अपनी मर्जी से दिला दे, अपनी मर्जी से आपको दिला दे को एक सोना भी है, लेकिन इन वेक्तियों के जिनको गुरू धारन करना इनकी नियत दूसरों के परती देखिए हो सकता ही आपकी तारिफ करते हो लेकिन आपके मुँपे दूसरों के बुराईया करते हो अरे वो तो गदा है वो तो बिकार है वो तो यह है वो तो वो है 24 गंटे अगर ये दूसरों की बुराईया करता है तो ये तब भी आपका गुरू बनने के लायक नहीं क्योंकि इसकी नियत दूसरों के प्रती खराब है तो ये कन्फा में ये पीट पीचे आपकी भी बुराई दूसरों के सामने करता होगा ये जिसके मूपे है केवल उसी का सगा दूसरों का तो सब के लिए बुराईये ये आदमी तो इसलिए ऐसे लोगों को कभी भी गुरू धारन मत करिये तीसरी चीज़ देखिए कि जो गुरू धारन करना है वो आप से सिस्टम फोलो कराने के लिए धराबने आपने गुरू को क्यो धारन किया है कि मेरा मन न भटके बाकी तो काम मैं ही करूँगा मेरा मन न भटके समाल लेना मैं भटकना जाओं वो समाल लेना मेरे फोकस हट जाये तो समालना कॉंसेंट्रेशन हटे तो समालना इसलिए तो गुर्व धारंग किया था कि सिस्टम समाल ले हो फोलो कर सके anyhow कि पता लगा कि सिस्टम को हे नहीं फोलु करता हो प्लाइंट ही सिस्टम को नहीं मनता अप्लाइंट ही सिस्टम के विरुद खड़ा है तो ऐसा व्यक्ति भी आपका गुरू बनने के लायक नहीं है जो सिस्टम के विरुद खड़ा है चोती जीज लूज केरेक्टर का आदमी कभी भी आपका प्लाइं नहीं बन सकता जिस आदमी के केरेक्टर में आपको लूजनेस दिख जाए जो स्पेश ऐसे व्यक्ति को तो इमिड़ेटली बाहर निकालिये क्योंकि जो लेडीज के साथ अच्छा नहीं है वो तो बिजनस में कभी कामयाब हो ही नहीं सकता अब परसन हो इस वेरी रिस्पेक्टफुल टूइर्ड्स लेडीज या वो सिस्टम जहां पर औरतों की इज़त बहुत वैसा सिस्टम कभी भी तरक्की नहीं कर पाएगा इमिड़ेटली नोटेस के साथ इन लोगों को निकाल दीजिए इस वेक्ति की बिलकुल भी सिस्टम में जूरत नहीं है जो केरेक्टर लेस है स्पेशली विट टर्म्स टू वुमिन्स जिन लोगों की नियते खराब हैं ज यह आदमी केरेक्टर LES नेस着 कर सकता हैं तो यह आदमी किसी भी हालत में आपका अपलाईन बनने के लायग नहीं है यह अपका मित्तर रहने के लायग नहीं है जो स्पेशली खिसक्राइब हैं जिसके विचार दूसरे सेंटक्परती बड़े बेकार हैं बड़े गलते हैं इस वैक्ति को सबसे पहले निकाल के बारफ है कि ये कच्रा है, ये समाजिक कच्रा है जो हमारे रिया नहीं होना चाहिए, कई लोग हीरो पंती में बाते करते हैं, बिल्कुल बिनीन को अलिमिनेट करें, दूसरी सबसे बड़ी बात, जो मैं मानता हूँ की किरतार देखने के लिए, ये वैक्ति अपने से छोटे से, या जिस वैक्ति को दबता है, जैसे इम्प्लोएर अपने एम्प्लोई के साथ कैसे भीएव करता है, रेस्टॉरेंट में जो वैक्ति सको खाना खिलारा रा लाके खाना दे रहा है उससे कैसे वैवार करता है अपने से छोटों से कैसे वैवार करता है जिस वैक्ति का अपने के छोटों के साथ या अपने से कम बुद्धी मान वैक्ति के साथ वैवार अच्छा ना हो जो दूसरों को बेवकूप बोलता हो कि उनके पास बुद्धी कम है और किसी से तो इतने दब जाएंगे कि उसको भगवन मान लेंगे और किसी को इतना दबा देंगे कि उससे जीने का अधिकार भी छीन लेंगे तो ऐसे किसी व्यक्ति को बिल्कुल भी अपने जीवन में जगह मत दीजिए character applying होने के लिए और team होने के लिए पहला right है अगर किसी व्यक्ति का ध्यान अपने काम को छोड़के इधर उदर है सभावी का प्रकर्ति का दिया नियम है कि हमारा ध्यान इधर उदर जाना चाहिए और जाता भी है कोई बुरा ही नहीं है लेकिन जिस व्यक्ति का अपना control नहीं है कि यार यह मेरा system है यहां से मेरी रोजी रोटी चलनी है यहां से मेरा परिवार का पेट बरा जाना है यहां तो मैं कम से कम अपनी प्रकर्तिक भावनाओं को काबू रखूँ जिस व्यक्ति में इतनी सम्वेदन शीलता नहीं है वो किसी का गुरू बनने के लायक नहीं है जो staff को धमकाता हो जो restaurant के बच्चे को धमकाता हो जो काम वालों को धमकाता हो बिना मतलब के 24 गंटे धमकाता रहतो गलत बोलता हो वो वैक्तिक केरक्टर का सगा नहीं है इसकी नियत साव नहीं है ये किसी की भी अप्लाइन बनने के लायक नहीं है तो ये कुछ टोपिक थे हाज मेरे को टोपिक लेना था magic corner लेकिन अब मैं वो कल लूँगा टोपिक क्योंकि छोटा ही टोपिक है और कल से हम फिर अलग-अलग प्रडक्ट की ट्रेनिंग लेंगे कल से हम अपना प्रडक्ट का सेशन स्टार्ट करेंगे अपने प्रडक्स को डीपली जानेंगे बिजनस के बारे में जो मुझे मुझे मुटा-मुटा बोलना था वो बता दिया पहले चार दिन जो motivation आपके पास होई होगी उस motivation को आप continue कैसे कर सकते हैं उसके लिए भी मैंने आज tips दे दिये तो अब आपको जो चीजें मिल गई हैं उनको संजोगे रखने का तरीका भी आज हमने discuss कर लिया है अब तो यह हर individual पे है क्यों संभाल के रखेगा या नहीं रखेगा उकामियाब होना चाहेगा या नहीं चाहेगा वो अपनी apply धारन करेगा या नहीं करेगा वो अपनी टीम में अपना character example lead by example करेगा या नहीं करेगा बहुत से लोग इन training के बाद अपनी टीम को connect नहीं कर रहे हैं दोस्त वो गलत हो आप लोग बहुत सी टीम में अपनी apply इन से बादचीत नहीं कर रहे हैं इन दिनों ट्रेनिंग्स के बाद आप गलत हैं ट्रेनिंग्स किसी पर प्रवाव नहीं छोड़ने वाली है क्योंकि उन बीजों को आपने बाद में खातबानी दिया ही नहीं तो ये बीज आपको फलेंगे बनी विचार seeds होते बीज होते हैं जो बोला जाता ideas are like seeds they go into your mind and they need to grow लेकिन उन्हें grow करने के लिए माहौल चाहिए उन पर continuously discussion चाहिए like minded लोगों से बाचीत होनी चाहिए तो ये सब चीजे जब तक हम नहीं करेंगे काम्याब नहीं होंगे feedback से एक दूसरे के साथ share नहीं करते हैं एक दूसरे के साथ जो points मैंने समझे उनको और बेतर से समझा सकूँ उसको याद होंगे तो आपको याद होंगे discussion से चार याद हो जाएंगे हम इस process को follow नहीं कर रहे हैं यह गलत process है यह analytical process है जो हम अपना रहे हैं जो लोग कर रहे हैं वो लोग अच्छा कर रहे हैं लेकिन जो लोग नहीं कर रहे हैं सोचिए मैं सब बहुत बोलना हूं जो अप्लाइन अपनी टीम को कोल नहीं कर रहे हैं इन दुनों वो अच्छी अप्लाइन नहीं है और जो टीम अपनी अप्लाइन को कोल नहीं कर रहे हैं वो भी अच्छी टीम नहीं है और यह बात मैं इसलिए नहीं बूलना हूं कि मुझे मुझे कोई शिकायत है लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि हम जिस परिवार में जिस फैमली में अच्छा है जहां पर हम सब लोग महनत कर रहे हैं एजुकेशन दे रहे हैं प्रियास कर रहे हैं वह फेलना हो इसलिए हम अच्छी इसलिए तीम बने अच्छे अप्लाइन बने हम सब अच्छा अच्छा करें गलतिया हर इंसान से ऊसकती है नाधा नहीं हो सकती है लेकिन नियत से गलत ना बने तो वह जा के करना पड़ेगा अब सवाल आप कर सकते हैं अनूप सेनी जी कह रहे हैं 4D फुल फॉर्म रिपीट करना एक बार सर 4D हो गया सर हमारा declaration discipline, dedication and devotion मैं दोबारा दोरा देता हूँ declaration, discipline, dedication and devotion पहले declare करिए declare करने के बाद discipline से उसको follow करिए dedicated रही है अपने काम को करते हुए और devotion करिए किसी applying को ताकि वो जाके सुधार सके जैसे 4D मैंने सुनीता दोबारा बता दी है एक बार फिर बता देता हूँ discipline, declaration, discipline, dedication and devotion अब जैसे Milka Singh एक example लेता हूँ Milka Singh में Milka Singh जब Australia जाता है अपना focus गड़ बढ़ा जाता है जैसे हम गड़ बढ़ाते है Australia जाता है, उसका ध्यान बढ़क जाता ध्यान बढ़कता है, तो बुरा हारता है Milka अच्छा athlete था Milka Singh जोगो confident होता है मैं जीत जाऊँआ लेकिन हार जाते है हार क्यों जाते है, क्योंकि focus आउट हो जाता है जब वापसी आते हैं, तो पूरी dedication के साथ आते है आके अपने coach को बोलते है अपनी applying को बोलते है कि मेरे को जीतना है मुझे world record तोड़ना है, record बताओ कितने का है और मुझे record तोड़ने के लिए मेहनत करनी है मेहनत मिलका को करनी थी उससे पहले वो तोड़ चुके ते record भागना आता था, दोड़ना आता था, exercise करनी आती थी, सब आता था फिर भी मिलका सिंग ने अपना leader का चुनाओ क्यों करा अपनी applying का चुनाओ क्यों करा अपने गुरू का चुनाओ क्यों करा क्योंकि जब मिलका सिंग ने महनत करनी चालू करी तो वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने के लिए मिलका सिंग जितनी महनत कर रहे थे मिलका सिंग को नहीं पता था कितनी महनत पे वर्ल्ड रिकॉर्ड तूटेगा क्या होता है वो कोच देखता है कि ये मिलका का बेस्ट तो है लेकिन वर्ल्ड बेस्ट बनने वाली पर्फॉमेंस नहीं है उस टाइम उसकी अप्लाइन का रोल आता जिस चीज़ के लिए मैंने आज आप लोगों को कहा कि आप डिवोट करिए अपनी अप्लाइन को उस टाइम उसका कोच खड़ा हो के बोलता है मिलके इतने करने से नहीं होगा खड़ा हो दोड तो मिलका बोलता है गुरू जी बस होर नहीं होना मिल तो मैं ठग गया हो गया जितना होना था फिर उसका गुरू बोलता मिलके ये वो पर्फॉमेंस नहीं है मेरे को इसलिए नहीं खड़ करा इस performance वो नहीं बनेगा तू जो तू बनना चाहता यू हैं नोट given what it takes you have given your best no doubt but you have not given what it takes और मैं यहां खड़ा था तूने मेरे को जिम्मेदार बना के अधिकार दे के खड़ा किया था कि मैं तरी life में हूँ और तू मेरे उपर विश्वास करता है कि मैं तरी जिंदगी में हूँ तो मैं तेरे सर पे खड़ा हो के मैं वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा हूँगा लेकिन तो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने वाली बिटा performance नहीं दे रहा दोबारा खड़ा हो और दोड़ अपने बेस्ट को और बेस्ट बना त換 वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ेगा अगर उस दिन मिलखाने वह devotion ना दिया होता वह अधिकार ना दिया होता और उसके अप्लाइन ना खड़ी होती तो मिलका अपना बैस्ट करने के बाउजूद वर्ल्ड रिकोर्ड ना थोड़ पाता तो अगर आपको अपनी जिंदिगी का मिलका सिंग बनना है तो अप्लाइन चुननी पड़ेगी डिवोट करना पड़ेगा लेकिन अप्लाइन चुनते हुए साफदानी बरतीएगा तो अपनी जिंदिगी का मिलका सिंग बनिया और अपनी जिंदिगी का ट्रेनर ढूंडिये सर आप कोई सवाल है तो दोबारा बताइए मैंने जो थोड़ी बहुत एक्स्प्लेनेशन दी वो दोबारा दे दी है एनिवन एल्स कोई कोश्चिन अनूप सेनी जी कहारें डेकलेरेशन डिसिप्लेन तीसरा डेकलेरेशन नहीं है सर डेकलेरेशन है discipline, dedication, and devotion. where the resolve there is a very definitely I am gonna lead by example both healthwise and wealthwise and inculcate the same in my team ग्रेट समारिका, सुपर वन, अनिल चोधरी, I am ready for devotion, if you are ready for devotion, find your applying अनिल जी, पायल जग्दीश जी कह रही है, ग्रू गोविन दोओं, खड़े काकु लागु पाय, बलहारी ग्रू आपने गोविन दियो बताए, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, लेकिन आज कल ये प्रथा कि रात को आजाओ, लेकिन परिवार नहीं सहमत होता, इसलिए मैंने कहता है, मुद्धा कॉंट्रवर्शियल हो गया, लेकिन अगर आपने अपने आपको एक बार devote कर दिया, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि पूरा परिवार साथ दे, और एक बार declaration हो गया तो declaration हो गया, फिर उद्रो नहीं किया जाता, गुरू की या तो सारी माननी चाहिए या एक भी नहीं माननी चाहिए, एक बार सही गुरू मिल जाए, एक बार सही पहचान लिया, तो फिर गुरू के लिए विद्रो करना पड़ता है, राम लक्षमन ने अपने माबाप को कह दिया था कि सभ्षाइसे करना पूरा कैसे कर पाई गुरु आग्या यह महूल आपको देखना है हर लेकिन गुरु आग्या के बाद फिर किसी क्या आग्या नहीं हो सकती जुटा division मत करिएगा वह devotion मत करिएगा ऐसा गुरुत बनाईएगा जिसका बिजनस में कोई और किसी के पास विटो पावर हो जो उसकी आग्या को ओवर राइड कर सकतो ऐसा गुरू मत बनाईएगा गुरू बना दिया तो फिर गुरू आग्या का द्रोग कभी नहीं होना चाहिए फिर गुरू आग्या फाइनल है लेकिन आज कल तो आग्या बहुत चल रही है घुरू आग्या के बाद बीवे आग्या भी चलती है पिचे आग्या भी चलते हैं कि यहा चलती है या तो कि वह ही मोत चुनो और उनी के आज़य hop चलो या गुरू चुनलिया तो कुछ टाइम के लिए जितने टाइम के लिए गूरू लिए वह गुरू आगया पे चलना फिर सारी आज निराद आ रहे हैं तो मैं तो यही बोलूँगा जितनी मेरी समझ है बाकि आप लोगों को ध्यान से चुनने राजी वर्मा जी कर रहे हैं सर आज की ट्रेनिंग अटेंड करके प्रेशन स्ट्रोंग होगा थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच राजी जी आप देखना यह है कि इस ट्रेनिंग से कित आज़री के खौना वाल हमसे किया होती है आज Alban चलो आज खिले होगे अच्छी बादर इस वन हम बियुखनेंग ГТ dit GOOD की लोग होसकूं धिरे से उनकी टीम को भी एक लोग कर रहा है बल्की मेरे कुछ करने से ये काम भuar और इसलिए इसने जोड़ा इसलिए कि टीमों में और अपलाइन में संबंद बिगड़ते हैं जो बाद में खतरनाक स्टेज पर पोश्टे हैं तो ज्यादा दर नेटो करो कि इच्छा और सोची होती है कि कोई मिल जाए मुझे कामियाब करते क्योंकि मैं तो किसी को कर नहीं सकता मैं खुद को नहीं कर सकता मैं कि किसी को क्या करूँगा इसलिए वो दो बंदे ढूंते फिर रहे होते हैं तो आप जैसे लीडर को पाके आपकी टीम धन्याय साब दीपक जी कह रहे है सर सुपब सेशन के आम अपनी लाइफ फिल्ड में एक ही गुरू बना सकते हैं नहीं दीपक जी आप एक गुरू नहीं बना सकते हैं आप दो चार भी गुरू धारन कर सकते हैं लेकिन उनके विचार एक जैसे होने चाहिए वो एक टीम के इससे होने च पूछ सकते हैं उसके लिए आप अपनी बीवी को गुरु धारन कर सकते हैं आप घर में लोगडाउन में बैतरीन पोचा कैसे मारें उसके लिए आप नेटक मार्केटिंग गुरु से नहीं सीख सकते हैं तो बीवी को गुरु धारन कर सकते हैं गुरु के अंदर लेकिन अलग लग लग विशों पे अलगलग अध्यापग रहे हैं संस्क्रित का गुरू को चो करो होता था तो तो लग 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 अध्य।